Hello champions, welcome back to you. सभी का welcome है आपके अपने प्यारे से परिवार में, parmar defence में। आज बात करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके antonym है। साइनो के बारे में ऑलरेडी डिस्कशन हो रखा था, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिएगा। आज बात करेंगे antonym के बारे में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट सिग्निफिकेंट और मोस्ट रिपीटेड antonyms हैं, जो exams में बार-बार आते हैं और जिनके आने की फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा है, उन सभी पर आज बात करने वाले हैं। और इसके अलावा आपने Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। parmar defence के नाम से आपको Telegram चैनल मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और कुछ बच्चों जिनको प्रॉब्लम होती है कि Telegram चैनल नहीं मिलता है, वो डायरेक्ट parmar defence के नाम से सर्च कर लें, उनको मिल जाएगा। और इस वजह से और कह रहा हूँ क्योंकि लगातार आपके डेली क्विजेज होती है इंग्लिश की, सो that, और वो सब रिलेवेंट क्विजेज हैं आपके exams के पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर के, है ना। तो NAVY के exams के लिए, SSR के exams के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो और उससे रिलेटेड आपकी क्विजेज लगातार चल रही है, तो that's why आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए फिर स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं मैं, जब आप antonyms की बात करते हो तो आपको पढ़ना कैसे है। मैंने कहा था साइनो प्रिपेयर कर लो, एंटो प्रिपेयर हो जाएंगे, ठीक है। ये वाली बात मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस की थी। लास्ट में मैंने 50 आपके साइनो डिस्कस किए थे आपके साथ, है ना। आज वाले में हम क्या करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट 70 के अप्रॉक्स हम antonym डिस्कस करने वाले हैं। इसमें भी मैं आपको साउंड साइनो बताऊंगा मैक्सिमम, है ना। एंटो तो आप डिस्कस ही करोगे, लेकिन मोस्ट ऑफ the जो वर्ड होंगे उनके साइनो डिस्कस करेंगे। जब साइनो आप अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो antonym ऑटोमेटिकली आप सॉल्व कर लोगे। और एक छोटा सा टारगेट दे रहा हूँ, बिल्कुल नॉमिनल सा टारगेट है आपका, ठीक है। और इस टारगेट को अचीव करना है आपको एट एनी how, किसी भी तरीके से, तब आपको अगला वीडियो मिलेगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट टॉपिक्स के ऊपर होगा वो। और यहाँ पर एक छोटा सा टारगेट है आपका, केवल 100 लाइक्स का, ओनली 100 लाइक्स का एक छोटा सा टारगेट है। हर एक वीडियो में एक टारगेट मिलेगा अब आपको। आइए antonym के बारे में बात करते हैं। टॉपिक antonym है। पहला वर्ड है कंकर। कंकर के बारे में बात करते हैं तो कंकर का मतलब होता है सहमत होना, है ना। जैसे आप एग्री लिखते हो, ठीक है, जैसे आप असेंट लिखते हो, वैसे आप कंकर लिखते हो, है ना। तो एग, जैसे एग्री वर्ड तो बिल्कुल बेसिक सा वर्ड है, जैसे वो कैब भी दो तरीके की होती है, जैसे आप बेसिक वर्ड पढ़ते हो और कुछ एडवांस वर्ड पढ़ते हो, है ना। कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जो जिनकी डिफिकल्टी थोड़ा सा ठीक होती है, तो दोनों तरीके के आप वर्ड से डिस्कस करते हो। तो ये जो एग्री वर्ड है ये कैसा है, बेसिक वर्ड है। एग्री के बारे में बात करें तो ये कैसा हो गया, बेसिक वर्ड हो गया। इसी को आप बोलते हो एसेंट, ये वर्ड भी आप यूज करते हो एसेंट। एसेंट मतलब होता है सहमत होना, एग्री मतलब सहमत होना होता है, है ना। और इसी तरीके से आप बोलते हो कंसेंट। कंसेंट का मतलब जब सबकी सहमति हो, उसको हम कंसेंट बोलते हैं। और इसी तरीके से हम यूनैनिमस बोलते हैं जब सारे के सारे लोग किसी बात को लेकर के कैसे एक मत हैं। तो यूनैनिमस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक मत। कंसेंट मतलब होता है सहमति, है ना। और बाकी ये दो तो बेसिक वर्ड है, एग्री तो जानते ही हो। और ये जो एसेंट वर्ड है इसका मतलब सहमति होता है, इसी का अपोजिट वर्ड बन जाता है डिसेंट। आप देखिए यहाँ पर कर तो रहे हो आप बेसिकली मोस्ट इंपॉर्टेंट 70 antonym, लेकिन आप देखोगे लास्ट में पाओगे कि आप बहुत सारा वोकैब गेन करके जा रहे हो, है ना। और ये वर्ड एग्जाम में आपको जब देखने को मिलेंगे तब आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करोगे, फिर आपको समझ आएगा कि चीज़ें कैसे कनेक्ट करके आपने पढ़ी थी, है ना। तो एग्री है, एसेंट है, कंसेंट है, यूनेनिमस है, है ना। इन सभी का मतलब सहमति से है, ये सभी इसके सिनोनिम हैं, ठीक है। एक्सीड जैसे एक वर्ड और आता है आपका एक्सीड। एक्सीड मतलब भी सहमत होना होता है, एक्सीड, इसके साथ प्रीपोजिशन टू लगता है। एग्री के साथ आपको पता ही है विथ और टू लगाते हैं, वैसे कंकर के साथ करते हैं, वैसे एसेंट के साथ करते हैं, है ना। आ, बाकी ये दोनों वर्ड तो आपको क्लियर हैं, कंसेंट और यूनेनिमस। तो इसका अपोजिट क्या हो गया? अपोजिट हो गया आपका डिसएग्री, ठीक है। यहाँ पर केवल अपोजिट मिलेंगे। पहले स्लाइड में मैं साइनो डिस्कस करूंगा, दूसरे स्लाइड में आपको केवल एंटो देखने को मिलेंगे। तो ये क्या कह रहा है? डिसएग्री। और अभी एक वर्ड पढ़े थे डिसेंट, डिसेंट, है ना, डिसेंट। और एक वर्ड और आता है आपका डिफर। डिफर मतलब भी होता है असहमत होना, D double D I double F E R, है ना। तो डिसएग्री है, डिसेंट है, डिफर है, इनका मतलब असहमति से है, ठीक। अनदर वन, आगे बढ़ते हैं। कंसेंट, ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। कंसेंट मतलब सहमति, इसी को हम यूनेनिमस बोल रहे थे, इसी को एग्री बोल रहे थे, इसी को एक्सीड बोल रहे थे। एक्सीड के साथ प्रीपोजिशन टू याद रखना, अक्सर पूछ लेता है, है ना। यहाँ पर अगर बात करें डिसेंट है, इंटरडिक्शन है, ये इसके antonym हो गए, ठीक है। तो कंसेंट मतलब सहमति, डिसेंट मतलब असहमति। आगे चलते हैं क्रिटिसाइज करना, ये इसके लिए बहुत सारे वर्ड है, there are so many words है ना। क्रिटिसाइज करने का मतलब आलोचना करना होता है, जब आप किसी की, किसी के बारे में बुरा भला बोल रहे हो, है ना, कटाक्ष कर रहे हो किसी पर, तो उसको बोलते हैं क्रिटिसाइज करना। तो इसको क्या कहते हो? क्रिटिसाइज करने का मतलब आप कंडेम, एक वर्ड ये यूज करते हो आप, कंडेम। कंडेम करने का मतलब क्रिटिसाइज करना। आप बोलते हो सेंसर है sir, C N S U R E, censure. Censure मतलब आलोचना करना होता है। और रिबक कहते हो, रिप्रूफ कहते हो, है ना। इस तरीके के वर्ड आप इसमें यूज करते हो। जैसे सटायर करना, एक इंग्लिश का बड़ा अच्छा लिटरेरी टर्म है सटायर। सटायर मतलब होता है कटाक्ष, है ना। सार्काज्म कई बार आप यूज करते हो, है ना। तो इस तरीके के वर्ड इसमें आप यूज करते हो, है ना। डिनाउंस एक वर्ड आता है, डिनाउंस मतलब निंदा करना होता है। एक वर्ड इसमें और ऐड करना चाहो तो क्या लिख सकते हो? डिनाउंस। डिनाउंस मतलब निंदा करना। ऐसे कंडेम होता है तो इसी का एक और वर्ड बन जाता है कॉमेंड। कॉमेंड का मतलब होता है प्रशंसा करना, इसका मीनिंग हो जाता है प्रशंसा करना। कॉमेंड, कॉमेंड का मतलब होता है प्रशंसा करना, है ना। तो ये इसका मीनिंग होता है कॉमेंड। कॉमेंड करने का मतलब प्रशंसा करना, ठीक है।
कंडेम हो गया, कमेंट हो गया। एक सेंसर ये होता है, इसका मतलब आलोचना करना। एक सेंसर ये होता है, ये सेंसर बोर्ड होता है, है ना, जो फिल्म वगैरह के प्रमोशन में या ग्रेडिंग देने का काम करता है, उसको बोलते हो censor, C N S O R. और ये जो सेंसर है ये है C N S U R E, तो दोनों में डिफरेंसेस है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, अपोजिट की बात करते हो तो कमेंट है, अप्रूव है, प्रेज है, एडमायर है, एक्सटोल है। देखिए कमेंट मतलब प्रशंसा, अप्रूव मतलब सहमति, प्रशंसा, प्रेज है, या फिर आप अपलाउड यूज करते हो। अपलाउड मतलब क्या होता है, प्रशंसा। आप लोग लाउड कर रहे हो, अब ये दो वर्ड से बना है, आप लाउड, आप लोग लाउड कर रहे हो, है ना। लाउड करने का मतलब प्रशंसा करना, आप किसी की प्रशंसा कर रहे हो, ऐसे याद कर सकते हो। अप्रिशिएट करना, अप्रिशिएट करने का मतलब होता है सराहना करना, है ना। जैसे किसी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया तो आप उसको अप्रिशिएशन दे रहे हो, उसको अप्रिशिएट कर रहे हो, है ना, ये वर्ड यूज करते हो। जैसे एक वर्ड आता है एक्सटोल, एक्स्ट्रा टॉल लोगों की प्रशंसा की जाती है, है ना, ठीक है, क्योंकि उनकी पर्सनालिटी कैसी होती है, चार्मिंग होती है, तो हम क्या करते हैं, उनको अप्रिशिएट करते हैं। जैसे बिग बी, उनको हम क्या करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। तो एक्सटोल एक्स्ट्रा टॉल से याद कर सकते हो, है ना। तो इसमें सिंपली लाउड भी लिख सकते हो, लाउड, लाउड करने का मतलब प्रशंसा करना, अप्रिशिएट करने का मतलब प्रशंसा, एडमायर, एक्सटोल, है ना। तो ये सारे वर्ड आप इसमें यूज करोगे। आगे चलते हैं मेरे भाई, नेक्स्ट छोटे छोटे जो बीच बीच में निमोनिक्स बता रहा हूँ उन पर फोकस करते चलना, वर्ड याद रहेंगे। क्रुक्ड, क्रुक्ड का मतलब होता है धोखाधड़ी करने वाला पर्सन। जैसे आप एक ईडियम पढ़ते हो, by hook or by crook, याद है, by hook or by crook. कोई भी काम जैसे हुक करके, ये है crook, C R double O K, by hook or by crook, है ना। तो इसका मतलब क्या होता है, हुक करके मतलब सीधे तरीके से, क्रुक करके मतलब धोखाधड़ी से। कोई भी काम आप ईमानदारी से कर रहे हो या बेईमानी से कर रहे हो, आप इसको कहते हो बाय एनी मीन्स, किसी भी प्रकार से, है ना। तो इसी क्रुक्ड, क्रुक्ड का मतलब होता है धोखेबाज, जो कैसा है, डिफ्रॉड है। और डिफ्रॉड को कैसे याद करोगे, फ्रॉड से, है ना। सैम है, सैम नाम का लड़का धोखेबाज है, है ना। और चीट, चीट मतलब धोखेबाज होता है, चीट वर्ब भी होता है, नाउन भी होता है, उसको आप चीट बोलते हो। डिफ्रॉड है, चीट है, काउंटरफीट है, स्पूरियस है, इस तरीके के वर्ड आप यूज करते हो, है ना। बिट्रेयल है, बिट्रे से बन गया बिट्रेयल, मतलब धोखेबाज है, बिट्रे करने वाला व्यक्ति है, है ना, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्रूक्ड मतलब एक तो क्रूक्ड मतलब टेढ़ा मेढ़ा है, है ना, धोखेबाज है। दूसरा स्ट्रेट है, ऑनेस्ट है, स्ट्रेट भी लिख सकते हो, ऑनेस्ट भी लिख सकते हो, है ना, ऑनेस्ट भी लिख सकते हो आप इसमें। अनदर वन, आगे बढ़ते हैं। डेंस, डेंस का मतलब घना होता है, डेंस का मतलब होता है घना। जैसे आप कहते हो बहुत ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा घने वृक्ष हैं वहाँ पर। जैसे आप कहते हो डेंस पॉपुलेटेड है, बहुत घनी आबादी वाला क्षेत्र है, तो आप कैसे कहते हो, कैसे डेंस पॉपुलेशन है, ठीक है। जैसे यूपी कैसा राज्य है, तो डेंस पॉपुलेटेड राज्य है, है ना, ठीक है। तो एक तो देखो डेंस का मतलब होता है, एक होता है पॉपुलर, एक होता है पॉपुलेटेड। पॉपुलेटेड का मतलब क्या होता है, पॉपुलेटेड का मतलब होता है जहाँ पर आबादी बहुत ज़्यादा है, उसको बोलते हो आप पॉपुलेटेड, है ना। पॉपुलर मतलब फेमस होता है, ये वाली बात तो आपको पता है कि पॉपुलर का मतलब फेमस होता है, लेकिन पॉपुलर मतलब होता है घनी आबादी वाला, जो बहुत ज़्यादा, जिसकी आबादी, जिसमें आबादी जनसंख्या घनत्व जो है वो बहुत ज़्यादा है, उसको बोलते हो डेंस, है ना। तो डेंस मतलब घनी आबादी वाला, ठीक है। इसी का अपोजिट बन जाता है स्पार्स। स्पार्स का मतलब बिखरा हुआ, जिसमें जो बहुत ज़्यादा क्या कहा जाए, जिसमें जनसंख्या घनत्व तो बहुत कम है, लोगों का रह मतलब आई मीन जो हाउसेस हैं वो बहुत दूर दूर हैं, वो स्पार्स है, आप ये कह सकते हो, है ना। तो दो वर्ड इसमें बन जाएंगे बेसिकली, याद रखिएगा। स्पार्स इसका अपोजिट हो गया, तो डेंस का अपोजिट क्या बन गया, स्पार्स बन गया, सिंपली ये याद रखना, ठीक है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। डेवियस, डेवियस का मतलब भ्रामक होता है, भ्रमित करने वाला, ठीक है। डेवियस देवी से कह सकते हो, है ना। कई बार लोग हमें देवी के नाम पर भ्रमित कर देते हैं, कि धर्म के नाम पर भ्रमित कर देते हैं, आप ऐसे कह सकते हो। जैसे पॉलिटिकल एजेंडा मान लो किसी पार्टी को लेकर के आप कर रहे हो, तो उसको लेकर के हम हमें क्या किया जा रहा है, भ्रमित किया जा रहा है, है ना। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मैं किसी पर कटाक्ष कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैंने एक उसमें किसी आ, क्लास में मैंने ऐसे बोल दिया कि भाई ऐसा है कि अमुक लीडर जो है वो ज़्यादा सही है, वो नौकरी की बात करता है, ऐसी बात करता है। तो एक दो बच्चे वो मतलब आना बंद कर दिए, वो इंडिविजुअल बैच की बात बता रहा हूँ। तो फिर मैंने उसको चेंज कर दिया, मैंने बोलने बंद कर दिया। मैंने क्या फ़ायदा, मतलब तुम दिमाग दिमाग लगाते नहीं हो, ठीक है, तुम सीधे सीधे ये जज करने लगते हो। आज की डेट में समस्या भी यही है कि आप कोई भी बात बोलो तो लोग पहले जज करने लगेंगे, है ना, कि मतलब ये किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, आखिर आपका ताल्लुक किससे है, ये बताइए। डीवीएस मतलब इसी को बोलते हो हेलुसिनेशन, है ना, इसी को बोलते हो इल्यूजन। इल्यूजन जैसे वो मृग मरीचिका वाला टर्म आप पढ़ते हो कि वो हिरन को लगता है बहुत दूर पानी है, फिर वहाँ जाता है तो वहाँ देखता है तो वहाँ भी पानी नहीं मिलता, फिर वो और आगे जाता है तो वहाँ भी देखता है वहाँ भी पानी नहीं है, है ना। तो ये एक तरीके का उसका इल्यूजन है, भ्रम है, है ना। इसी को बोलते हो हेलुसिनेशन, इल्यूजन, डिल्यूजन इसी को बोलते हो, है ना, डिल्यूजन। या डेवियस, जैसे वैसे डिसीव आप जानते हो, डिसीव करने वाला, जो भ्रमित करने वाला है। मिसलीडिंग इसी को लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, मिसलीडिंग, लीड करने वाला, ठीक है। तो इसका मतलब होता है जो पथ प्रदर्शन करने वाला है वो लीड करने वाला है, और इससे बन गया मिसलीडिंग। मिसलीडिंग का मतलब क्या हो गया, जो मिसगाइड करने वाला है उसको बोलोगे मिसलीडिंग भी इसको कह सकते हो आप। डेवियस है भ्रामक।
अगर बात करोगे तो अपोजिट बन जाएगा इसका स्ट्रेट, इसका बन जाएगा सिंसियर। सिंसियर मतलब गंभीर, स्ट्रेट मतलब कैसा होता है, सीधा, है ना, ठीक है। तो जो भ्रमित करने वाला नहीं है, जैसे कोई मार्ग है वो कैसा है, वो सी डेवियस मार्ग है, डेवियस रूट है। आप ऐसे अगर फ्रेज आपको बनाना है तो आप फ्रेज बना लीजिए कि आपने कहा डेवियस रूट है। डेवियस रूट का मतलब है कैसा रूट है, कैसा मार्ग है, वो बहुत भ्रमित करने वाला मार्ग है, ठीक है, बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा है, आई मीन बहुत ज़्यादा डेवियस है, डेवियस रूट है, इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्टिंग रूट है, आई मीन बहुत ज़्यादा मिसलीडिंग रूट है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। डिवल्ज करने का मतलब होता है उजागर करना, एक्सपोज कर देना, इसको क्या कहता है, एक्सपोज कर देना या फिर रिवील कर देना, है ना, एक्सपोज या रिवील, उजागर करना। जैसे एक ईडियम पढ़ते हो, let the cat out of the bag, जैसे ये पढ़ते हो आप, let the cat out of the bag, cat out of the bag, है ना, let the cat out of the bag. और इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है एक्सपोज करना, रिवील करना, उजागर करना, वही होता है डिवल्ज, ठीक है। और डिवल्ज करने का मतलब होता है उजागर करना, है ना, एक्सपोज करना, रिवील करना, इस तरीके के वर्ड इसमें आप यूज कर पाओगे। आगे चले मेरे साथी, नेक्स्ट, तो इसको क्या हो जाएगा, अपोजिट क्या हो जाएगा, एक तो का आप किसी चीज़ को क्या कर रहे हो, किसी चीज़ को आप बहुत ज़्यादा एक्सपोज कर रहे हो, तो अपोजिट क्या हो जाएगा, उसको हाइड कर रहे हो, कॉन्सील कर रहे हो, हाइड कर रहे हो। हाइड करने का मतलब छिपाना होता है, है ना। आ, तो हाइड, जैसे क्लैंडेस्टाइन एक वर्ड आता है, एक वर्ड ये भी आता है क्लैंडेस्टाइन। क्लैंडेस्टाइन का मतलब होता है हिडन, क्लैंडेस्टाइन का मतलब हाइड या हिडन, है ना, छिपा हुआ, ठीक है। सीक्रेट इसी को कह सकते हो, मिस्टीरियस कह सकते हो, इसी को बोल सकते हो सीक्रेट, है ना, सीक्रेट। या फिर क्या कह सकते हो, मिस्टीरियस वर्ड यूज कर सकते हो। मिस्टीरियस का मतलब कैसा होता है, रहस्यमय, मिस्टीरियस, है ना। और इसी में अगर बात करें तो एक ये वर्ड है कॉन्सील, एक वर्ड होता है कैंसिल। देखो ये कैंसिल मतलब होता है रद्द करना, कैंसिल मतलब क्या होता है, रद्द करना, किसी चीज़ को कॉल ऑफ कर देना। जैसे एक फ्रेजल वर्ब आप यूज करते हो कॉल ऑफ, कॉल ऑफ करने का मतलब कैंसिल कर देना। और ये जो कॉन्सील होता है, C O N C E A L, ये जो वर्ड होता है C O N C E L, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को हाइड कर देना, छिपा लेना, है ना। तो ये सारे वर्ड हैं, होप सो आपको क्लियर रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, इक्वलिब्रियम क्या होता है, साम्यावस्था इसको बोलते हो, है ना। The state of being perfect balance, जो परफेक्ट बैलेंस की सिचुएशन होती है उसको हम बोलते हैं इक्वलिब्रियम, ठीक है। तो इसका मतलब होता है, मीनिंग क्या होता है, the state of being perfect balance. इसको पूरा अगर लिखोगे, ये कई बार वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछ लेता है, the state of being Being perfect balance, the state of being perfect balance, perfect balance, the state of being perfect balance, है ना। इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम। और ये वर्ड बना है इक्वल से, इक्वी मतलब इक्वल होता है, इक्वल स्टेट है, इसका मतलब साम्यावस्था है, हिंदी में बोलते हो इसको साम्यावस्था। साम्यावस्था का मतलब क्या होता है, एक जो परफेक्ट बैलेंस की सिचुएशन होती है उसको हम क्या कहते हैं मेरे साथी, इक्विलिब्रियम बोलते हैं, साम्यावस्था बोलते हैं, ठीक है। The state of being perfect balance, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम। अपोजिट क्या हो जाएगा, इनबैलेंस हो जाएगा, जो बैलेंस सिचुएशन में नहीं है, ठीक है। एविडेंट, ये इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम बहुत पूछे जाते हैं। एविडेंट शायद लास्ट वन पर कराया भी था आपको। इसका मतलब क्या होता है, स्पष्ट होता है। वर्ड को याद करना पहले देख लो। देखो वी I D का मतलब वॉच होता है, ई का मतलब आउट होता है, है ना, ई एन टी का मतलब एडजेक्टिव होता है। तो जो चीज़ आपको बिल्कुल अलग दिखाई पड़ती है, इसी वी I D से वर्ड वीडियो बन जाता है। अगर आप बनाते हो तो वी I D का मतलब वीडियो, वीडियोग्राफी, इसी से वी I D से बनने वाला वर्ड है। तो जो चीज़ स्पष्ट दिखाई पड़ रही है उसको बोलते हैं एविडेंट, जो चीज़ कैसी है, स्पष्ट है। अब इसके बहुत अच्छे अच्छे वर्ड आते हैं, जैसे इसी को क्या कहते हो, इसी को लूसिड बोलते हो, लूसिड बोलते हो। इसी को क्या कहते हो, ओबियस, ओबवियस, स्पष्ट, ओबियस, है ना। डिस्टिंक्ट, एक वर्ड ये यूज करते हो डिस्टिंक्ट। डिस्टिंक्ट का मतलब क्या होता है, स्पष्ट होता है। जैसे डिस्टिंक्ट रिमार्क्स हैं, जैसे पहले के समय में ऑफलाइन फॉर्म फिल करते थे तो आपको, अब पता नहीं मुझे इस समय कि अब ऑनलाइन में ऐसा होता है कि नहीं होता है, लेकिन ऑफलाइन वाले में स्पेशली आपको एक डिस्टिंक्ट रिमार्क बताना होता था कि आपके चेहरे में कोई ऐसा, ऐसी चीज़ है जिससे आपकी आइडेंटिफिकेशन की जा सके। जैसे मूल वगैरह आप लिखते थे कि लेफ्ट चीक पर मूल है या राइट चीक पर मूल है, है ना, तो वो लिखते थे आप। कोई कट मार्क्स है वो लिखते थे आप, है ना। तो इसको बोलते हैं डिस्टिंक्ट रिमार्क्स, जो बिल्कुल अलग दिखाई पड़ रहा है कोई रिमार्क, है ना। इसी को बोलते हो अपर रेंट। आप लोग रेंट में रहते हो, ये बात सभी को क्लियर है। आप लोग स्टूडेंट हो और रेंट में रहते हो, ये बात सभी को क्लियर है। तो ये कैसा है, ये है आपका अपर रेंट, है ना। आप लोग रेंट में रहते हो, ये बात सभी को क्लियर है। इसी को बोलते हो आप नोटिसेबल, इसी को बोलते हो आप नोटिसेबल। जो चीज नोटिस करने योग्य है इसका मतलब वो चीज स्पष्ट है, क्लियर है, उसको बोलते हो नोटिसेबल। इसी को बोलते हो प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट का मतलब प्रमुख होता है। एक वर्ड आता है प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट का मतलब होता है बच्चा प्रमुख, जो मेन है वो अलग दिखाई पड़ेगा, आप ऐसे याद कर सकते हो। ये एविडेंट के सिनोनिम वर्ड है, ध्यान रखिएगा। अब इनके बारे में antonym देख लेते हैं। ऑब्सक्योर अस्पष्ट होता है, डाउटफुल अस्पष्ट होता है, है ना। या फिर कहते हो वेग, वेग का मतलब होता है अनक्लियर, ठीक है। या फिर आप कह सकते हो जो चीज़ क्लियर नहीं है, ऑब्सक्योर, ऑब्सक्योर वर्ड हो गया, वेग वर्ड हो गया। इसके अलावा आप कहते हो जो चीज़ कैसी है, फॉ-, फॉगी है, फॉगी कह सकते हो, धुंधला है, क्लाउडी है, क्लाउडी है, धुंधला है, अस्पष्ट है, क्लियर नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट।
एक्सपेंड करने का मतलब बढ़ाना होता है, एक्सपेंड करने का मतलब बढ़ाना, है ना, इंक्रीज करना। ई एक्स आउट करना मतलब और ज़्यादा आप किसी चीज़ को एक्सपेंड कर रहे हो, जैसे अपने बिजनेस को आप क्या करना चाह रहे हो, एक्सपेंड करना चाह रहे हो, है ना। आप किसी चीज़ का बिजनेस चला रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, उसको एक्सपेंड करना है, इसी का नाउन फॉर्म बन जाता है एक्सपेंशन, है ना। तो ध्यान रखिएगा एक्सपेंड मतलब बढ़ाना होता है, एक्सपेंड करने का मतलब बढ़ाना, इंक्रीज करना आप ये कह सकते हो, इंक्रीज करना, या फिर आप कहते हो अगमेंट करना, आग में मिंट डालोगे तो आग बढ़ जाएगी, ऐसे याद रखना, आग में मिंट डालने से आग बढ़ जाएगी, है ना। इंक्रीज करना, इन्हांस करना, जैसे आप इन्हांस यूज करते हो, इन्हांस करने का मतलब बढ़ाना होता है, इन्हांस, है ना, इंक्रीज हो गया, अगमेंट हो गया, इन्हांस हो गया, ठीक है। तो इस तरीके के वर्ड आप इसमें यूज करते हो। तो कॉन्ट्रैक्ट या श्रिंक, श्रिंक का मतलब होता है सिकुड़ना, श्रिंक का मतलब सिकुड़ना होता है, कोई चीज़ श्रिंक हो रही है इसका मतलब कम होती जा रही है, और कॉन्ट्रैक्ट का मतलब भी सिकुड़ना होता है। एक्सपेंड मतलब बढ़ना और कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, ठीक है। जैसे फिजिक्स में भी आप पढ़ते हो एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन, है ना, विरलन और संपीड़न अगर आपने पढ़ा होगा तो सो that आपको क्लियर होगा। वो आ, आपका टॉपिक बनता है कौन सा, वेव्स वाला, तरंगों वाला टॉपिक, उसमें आप पढ़ते हो, है ना, कि विरलन और संपीड़न के बारे में बात करते हो, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन की बात करते हो। कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, जैसे कोई स्प्रिंग है अगर उसको आप प्रेस करते हो तो कॉन्ट्रैक्ट होगी, और जैसे छोड़ोगे तो एक्सपेंड हो जाएगी, तो ऐसे याद कर सकते हो। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। एक्स्ट्रा वेजेंट खर्चीला होता है, इसके वर्ड बहुत आते हैं। आपने लास्ट टर्न पर जो वीडियो था आपका साइनो का, वहां पर भी आपने डिस्कस किया था। ये कैसा व्यक्ति है मेरे भाई, खर्चीला। एक्स्ट्रा वेजेंट का मतलब होता है खर्चीला, बहुत ज़्यादा खर्च करने वाला। कैसे याद किया था, एक्स्ट्रा वेजेज खर्च करता है। कैसे याद करोगे, एक्स्ट्रा वेजेज खर्च करने वाला व्यक्ति जो है वो एक्स्ट्रा वेजेंट है। जैसे स्पेंड थ्रिफ्ट, ये आपका पहला वर्ड हो गया, स्पेंड थ्रिफ्ट, स्पेंड से ही याद कर सकते हो, है ना, स्पेंड करने वाला है मतलब खर्च करने वाला है। प्रोडिगल, आजकल की जो गर्ल्स हो गई वो कैसी हो गई हैं, वो बहुत ज़्यादा खर्चीली हो गई, पहले वाली नहीं रही, है ना, कि वो क्या करते थे, ठीक है, उनका लव और अफेयर जो होता था वो कैसा होता था, वो मतलब आई मीन सूरत देख करके होता था, फेस देख करके होता था। अब क्या है, अब पैसे पर डिपेंड है, वो पापा की परियां बन गई है ना। चलिए, I am just joking, just kidding, ठीक है, डोंट टेक इट पर्सनली है। प्रोडिगल, प्रोडिगल मतलब हो गया खर्चीला, जो गर्ल्स हो गई हैं वो प्रोडिगल हो गई हैं। इसी को बोलता है लेविस, लेविस का मतलब खर्चीला होता है, L A V I S H, lavish मतलब ही खर्चीला होता है, है ना। स्पेंड थ्रिफ्ट है, लेविस है, प्रोडिगल है, एक्स्ट्रावेजेंट है, इस तरीके के वर्ड्स आप इसमें यूज करते हो, ठीक है। अब बढ़ते हैं मेरे भाई नेक्स्ट, इकोनॉमिकल और थ्रफ्टी, ये कैसे हो गया, अपोजिट हो गया। इकोनॉमिकल मतलब मितव्ययी होता है, थ्रफ्टी कंजूस होता है, है ना। थ्रफ्टी को 350 से याद कर लो कि 350 रुपए देने हैं तो तीन सौ इक्यावन नहीं दे सकता, इतना कंजूस आदमी है, है ना। इसी को बोलते हैं स्टिंजी, स्टिंजी का मतलब भी कैसा होता है, कंजूस होता है। एक वर्ड आता है stingy, S T I N G Y, स्टिंजी का मतलब कैसा होता है? माइजरली इसी कह सकते हो, माइजरली, माइजरली का मतलब कंजूस, इसी को बोलते हो पार्सीमोनियस, ये वर्ड आप यूज करते हो पार्सीमोनियस, है ना। पर्स में मनी ही नहीं रखता, जो कंजूस आदमी है वो क्या करता है, पर्स में मनी ही नहीं रखता। भाई लोग क्या करोगे, है ना, कर लो, ले लो पार्टी, तुम कितनी पार्टी लोगे। फेमस मतलब प्रसिद्ध होता है, फेमस मतलब हो गया प्रसिद्ध, इसी को बोलते हो आप रिनाउंड, है ना। इसी को क्या बोलते हो आप, देखो फेमस मतलब हो गया प्रसिद्ध, इसका मतलब हो गया प्रसिद्ध, इसी को बोलते हो आप रिनाउंड, रिनाउंड जिसका नाम हो रखा है वो कैसा है, रिनाउंड है, है ना, जिसका नाम हो रखा है वो कैसा है, रिनाउंड है। या फिर इसी को बोलते हो आप इमिनेंट, इमिनेंट का मतलब फेमस होता है, इमिनेंट का मतलब फेमस होता है, है ना। तो इमिनेंट हो गया, रिनाउंड हो गया, या फिर आप कहते हो फेमस, पॉपुलर, बिल्कुल आसान सा वर्ड, अगर बेसिक वर्ड लिखोगे पॉपुलर। अभी पॉपुलस लिख रहे थे, पॉपुलस मतलब होता है घनी आबादी वाला, और पॉपुलर मतलब कैसा होता है, फेमस होता है, है ना। इमिनेंट जिसका नाम हो रखा है। नोटोरियस जो फेमस है लेकिन बुरे कामों के लिए फेमस है, उसको क्या कहते हो, उसको कहते हो नोटोरियस। कुख्यात, बदनाम, जो बुरे कामों के लिए जाना जाए उसको बोलते हैं नोटोरियस। अपोजिट क्या कहोगे, ऑब्सक्योर, अननोन, जिसको कोई जानता ही नहीं है, है ना। तो फेमस का अपोजिट क्या हो गया, ये हो गया आपका ऑब्सक्योर या अननोन, जिसको कोई जानता नहीं है। आगे चलते हैं फेकंड। फेकंड का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, है ना, उसको बोलते हैं फेकंड। इसका मतलब जो बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल है, प्रोडक्टिव है, है ना। तो ये बेसिकली आप लैंड के लिए यूज करते हो कि कोई भी लैंड जो है वो कैसी है, उपजाऊ है, उपजाऊ है, उसी को बोलते हैं फेकंड। या फिर इसी को बोलते हो आप कैसा, फर्टाइल, ये बोलते हो आप। फर्टाइल मतलब होता है उपजाऊ। या फिर आप इसको क्या कहते हो, प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव, या फिर क्या बोलते हो, फ्रूटफुल। ये इस तरीके के वर्ड आप इसमें यूज करते हो, फ्रूटफुल, है ना। तो जो उपजाऊ है, जो प्रोडक्टिव लैंड है, ठीक है, जो फल देने वाला है, उसको बोलते हो आप। अपोजिट क्या कहोगे, बैरन, स्टेराइल, स्पार्स। स्पार्स का मतलब दूर दूर तक फसल है, मतलब आई मीन प्रोडक्टिव लैंड नहीं है, बहुत बंजर टाइप की भूमि है, उसी को बैरन बोलते हो, बंजर। स्टेराइल मतलब बंजर होता है, जो uh, फल देने वाला नहीं है, जो प्रोडक्टिव लैंड नहीं है। तो इनफेकंड लैंड है, इसका मतलब है जो कैसी है, अनप्रोडक्टिव है, अनुपजाऊ है। हीडियस का मतलब क्या होता है, इसी का अपोजिट इनफेकंड लिख लोगे। आई अगर इसको आपको लिखना है तो आप ऐसे लिखोगे, इसका अपोजिट बन जाएगा I N F E C U N D, है ना, ऐसे लिख सकते हो। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, हीडियस। हीडियस का मतलब कैसा होता है, वैसे हीनियस होना चाहिए था मेरे ख्याल से यहाँ पर, ठीक है। हीडियस देख लेते हैं कौन सा है। अच्छा हाँ, द, देखो हीडियस मतलब घृणित या घिनौना होता है, जिस जिसको लेकर के आप क्या करना चाहते हो, जिस चीज़ को आप हाइड करना चाहते हो, कैसा है, हीडियस है, इसका मतलब है घृणित, घिनौना। इसी को आप बोलते हो डिटेस्टेबल, डिटेस्टेबल, है ना। जैसे डिटेस्ट वर्ड याद कर सकते हो कि टेस्ट देने का मन नहीं करता, टेस्ट से आपको डिटेस्ट होता है, है ना, घृणा होती है, भाई मन नहीं करता टेस्ट देने का, है पढ़ाई में किसका मन करता है बताओ। डिटेस्टेबल है, एबोमिनेबल है, ठीक है, डिस्गस्टिंग है, जैसे वर्ड आप यूज करते हो डिस्गस्टिंग, डिस्गस्टिंग का मतलब कैसा होता है, घृणित, घिनौना। या लोथिंग है, एक वर्ड ये आप यूज करते हो लोथिंग, है ना, तो लोथिंग है, डिस्गस्टिंग है, डिटेस्टेबल है, इन सभी का मतलब घृणित, घिनौना। एबोमिनेबल है, रिपल्सिव है, जैसे ये वर्ड ये यूज करते हो रिपल्सिव, रिपल्सिव का मतलब भी क्या होता है, घृणित, घिनौना। एबोमिनेबल एक वर्ड ये आता है एबोमिनेबल, अब मिलने योग्य नहीं रहे चूंकि आपसे घृणा हो गई है। रिपल्स, पल्स भी साथ नहीं देती है आपका, किसी को देख करके आपके पल्स मूव कर जाते हैं, आई मीन उसकी तरफ आपको अट्रैक्शन नहीं है। अपोजिट ब्यूटीफुल, चार्मिंग, अट्रैक्टिव, ये सारे वर्ड इसके अपोजिट हो जाएंगे। नेक्स्ट अनदर एक और हीनियस आता है। हीनियस ध्यान रखिएगा, हीनियस का मतलब होता है बहुत ही जघन्य अपराध, जिसको हीनियस बोलते हो। हीनियस का मतलब होता है बहुत ही, आ, बहुत ही वर्स्ट क्राइम, ये कह सकते हो आप, वर्स्ट क्राइम, जो क्राइम की सबसे खराब स्टेज हो सकती है उसको बोलते हैं हम लोग हीनियस। हीनियस का मतलब सबसे खराब क्राइम, एक ऐसा क्राइम जो बिल्कुल जघन्य अपराध, जैसे हिंदी में बोलते हो जघन्य अपराध, उसको बोलते हैं हीनियस क्राइम, ध्यान रखिएगा। ह्यूमिलिटी मानवता, एच यू एम वर्ड लगाते हो तो वो ह्यूमन की बारे, बा-, बारे में बात करता है, जैसे इसी वर्ड से बन जाता है होमोसेपियंस, है ना। तो ह्यूमिलिटी इसका मतलब क्या हो गया, मानवता हो गया, मानवता हो गया, ठीक है। इसका मतलब, अ, आप कह सकते हो एक तरीके से काइंडनेस, टेंडरनेस, क्लीमेंसी, जैसे ये वर्ड यूज करते हो, क्लीमेंसी मतलब दया होता है, है ना। ये ह्यूमन क्वालिटीज हैं, ह्यूमन बींग्स के, अ, एट्रीब्यूट्स हैं। जैसे टेंडरनेस, दया, दयालुता जिसको आप बोलते हो टेंडरनेस, बिल्कुल आसान सा वर्ड लिखोगे काइंडनेस आ जाएगा। काइंडनेस का मतलब क्या हो गया, दयालुता हो गया, है ना। तो clemency, tenderness, kindness, mercy, sympathy, ये क्या है, ह्यूमन वैल्यूज है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, आपको आपके अंदर घमंड है, एरोगेंस है, है ना, प्राइड है, वैनिटी है, तो इसको बोलते हो आप, ये अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। अपोजिट वर्ड के बारे में बात करें, जैसे आपने कहा प्राइड है, जैसे आपने कहा एरोगेंस है, वैनिटी है। वैनिटी का मतलब घमंड या दिखावा, और ये वर्ड वेन से बना है। अगर इसी को देखिए, वैनिटी को अगर पोस्टमार्टम करोगे तो ये वर्ड वेन से बना है, W V A I N. Vain का मतलब होता है बेकार, है ना। ये जो घमंड है ये बेकार की चीज़ है, इस पर कभी गुरूर मत करना, ठीक है। जब भी आपके पास सक्सेस आपको हाथ लग जाएगी तो वो साथ ही साथ चल, चलता है, तो वो घमंड भी, वो एरोगेंस भी आपके साथ ही साथ रहता है, है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, इग्नोरेंस, अज्ञानता। जैसे ये क्वेश्चन बहुत बनता है कि इग्नोरेंट के साथ आप प्रीपोजिशन कौन सा लगाएंगे। एक ये क्वेश्चन बहुत आता है कि इग्नोरेंट के साथ आप प्रीपोजिशन कौन सा लगाएंगे, ऑफ आएगा। इग्नोरेंट मतलब अज्ञानी होता है, इग्नोरेंस अज्ञानता।
ना समझ जिसको आप बोलते हो, अज्ञानता, है ना, ठीक है। जैसे आप ईश्वर से प्रार्थना करते हो तो आप क्या कहते हो, मैं बहुत अज्ञानी हूँ, ना समझ हूँ, मेरे अंदर अज्ञानता है, है ना। भूलवश कोई अगर गलती हो जाए तो उसको माफ़ कर देना, क्योंकि मैं कैसा हूँ, अज्ञानी हूँ, इग्नोरेंट हूँ, मेरे अंदर इग्नोरेंस है, वो जो ना समझ है, ठीक है, उसको माफ़ करना, है ना। तो इग्नोरेंस का मतलब अज्ञानता, नाउन है, ए, ए एन सी से मिलकर के बना हुआ है, लास्ट में सफिक्स लगा रहे हो, तो इसका मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो जिसके अंदर अज्ञानता है, जिसके अंदर समझ नहीं है, जिसके अंदर नॉलेज नहीं। जैसे छोटा बच्चा जो होता है वो कैसा होता है, इग्नोरेंट होता है, उसको समझ नहीं होती है, है ना। धीरे धीरे समझ डेवलप होती है, धीरे धीरे वो समाज के तौर तरीके सीखता है, है ना। तो अपोजिट हो गया। इम्यून, इम्यून का मतलब जो प्रोटेक्टेड है, जैसे इम्यून से ही बनता है इम्यूनिटी, जो बाहरी चीज़ों से हमारी बॉडी की रक्षा करती है वो क्या है, इम्यूनिटी है। इम्यून मतलब प्रोटेक्ट करना। तो अपोजिट क्या हो जाएगा, अपोजिट के बारे में बात करो, देखो तो वल्नरेबल जिसको वुंड कर सकते हैं, जिस पर घाव कर सकते हैं, जिस पर अटैक कर सकते हैं। सेंसिटिव मतलब जो भावुक है, ससेप्टिबल है ना, इसी से मिलता जुलता वर्ड है। तो इम्यून मतलब जो प्रोटेक्ट करे, जो हेल्प करे, जो सपोर्ट करे, उसको बोलते हैं इम्यून, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इम्प्रॉम्प्टू आपने पढ़ा था, बिना तैयारी के, है ना। इसका मतलब है आ, आप ऑफ हैंड हैं, इसी के लिए एक टर्म आप और ईडियम यूज करते हो, ऑफ हैंड। ऑफ हैंड का मतलब होता है बिना तैयारी के, है ना। ये वर्ड कैसे बना है पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये वर्ड प्रॉम्प्ट से बना है। देखो इस वर्ड में आपको प्रॉम्प्ट मिल रहा है। प्रॉम्प्ट का मतलब अचानक, प्रॉम्प्ट का मतलब अचानक, तुरंत, है ना, तुरंत या अचानक। जैसे इस समय बहुत ज़बरदस्त तरीके से आप देख रहे हो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में जो छींटा कसी चल रही है बहुत भयंकर तरीके से, क्या खटाखट खटाखट खटाखट, है ना, ठीक है, मतलब बहुत ज़बरदस्त अच्छे लेवल पर चल रहा है वो, आपने सुना है, ठीक है। तो ये क्या है, ये प्रॉम्प्ट है, ब्रिस्क है, क्विक है, इसको बोलते हो आप, है, ठीक है। तो इम्प्रॉम्प्टू, इम्प्रॉम्प्टू का मतलब हो गया अचानक आपको कोई काम करना पड़ा जिसके लिए पहले से प्रिपेयर नहीं हो, जिसके लिए आपने रिहर्सल नहीं की है, जिसके लिए आपने प्रैक्टिस नहीं की है, उसको बोलते हैं इम्प्रॉम्प्टू। इम्प्रॉम्प्टू का मतलब ऑफ हैंड होता है, इसी को आप क्या बोलते हो, एक्सटेम्पोर बोलते हो, ये बोलते हो एक्सटेम्पोर। एक्सटेम्पोर का मतलब बिना तैयारी के होता है, तो ध्यान रखिएगा एक्सटेम्पोर और ऑफ हैंड दोनों वर्ड आपको ध्यान रखने हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया, प्री मेडिटेटेड, जिसके लिए पहले से आप तैयार हैं, प्रिपेयर्ड हैं, उसको बोलते हैं प्री मेडिटेटेड, है ना। और इसी के लिए एक वर्ड और है प्रिपेयर्ड। प्रिपेयर्ड का मतलब जिसके लिए आप पहले से प्रिपेयर हैं, प्री प्लान्ड है, जिसका आपने रिहर्स कर रखा है। रिहर्स वर्ड आप जानते हो, रिहर्सल से बना हुआ है, है ना। तो रिहर्स कर रखा है, इसका मतलब पहले से आप उसके लिए तैयार हैं, प्लानिंग कर रखी है। जैसे आप जानते हो कि एक्सटेम्पोर कंपटीशन होते हैं सीबीएसई कॉलेजेस में, तो एक्सटेम्पोर कंपटीशन का मतलब क्या होता है, उसमें पहले से टॉपिक क्लियर नहीं होते, बताए नहीं जाते कि किस टॉपिक पर कंपटीशन होने वाला है, है ना, तो उसको बोलते हैं एक्सटेम्पोर कंपटीशन।
तो होप सो समझ में आ गया होगा इम्प्रॉम्प्टू। मैवरिक का मतलब क्या होता है? मैवरिक का मतलब होता है गैर परंपरागत, है ना, गैर परंपरागत। जैसे एक वर्ड आता है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब परंपरागत होता है, ठीक है, जो आप कहते हो परंपरा से चीज़ें ली गई हैं वो कैसी हैं, आई I mean आप कहते हो कस्टम से जो चीज़ें हैं उनको बोलते हो आप कैसे, वो चीज़ें कैसी हैं, कन्वेंशनल है, कन्फॉर्मिस्ट है, या फिर इसी को बोलते हो ट्रेडिशनल। ट्रेडिशन मतलब परंपरा होता है, ट्रेडिशन से वर्ड बन जाता है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशन से वर्ड बन जाता है ट्रेडिशनल, है ना। इसी को बोलते हो ऑर्थोडॉक्स, एक वर्ड ये आता है आपका ऑर्थोडॉक्स, और इसी को बोलते हो कस्टोमैरी। कस्टोमैरी कस्टम के अनुसार मैरी कर रहा है तो इसका मतलब कस्टोमैरी है, इसका मतलब रूढ़िवादी है, जैसे रूढ़िवादी आप बोलते हो। कंजर्वेटिव इसके लिए वर्ड यूज करते हो, कंजर्वेटिव, जैसे कहते हो हमारे पेरेंट्स जो हैं वो कंजर्वेटिव हैं, वह इस मैरिज के लिए बिल्कुल हरगिज़ तैयार नहीं होंगे, है ना। जैसे पुरानी मूवीज़ देखो आप, उसमें अमरीश पुरी का जो रोल होता था वो बड़ा खतरनाक रोल होता था, है ना। वो बड़ा मतलब आर्थोडॉक्स डॉक्स टाइप का या कंजर्वेटिव टाइप का इंसान होता था कि साफ मना कर देता, नहीं भाई ये ये जो मैरिज है, ये शादी है, ये बिल्कुल हरगिज नहीं हो सकती है। मैवरिक का मतलब गैर परंपरागत होता है, इसको क्या लिखोगे, जो ट्रेडिशनल नहीं है, गैर परंपरागत, गैर परंपरागत है ना, जो ट्रेडिशनल नहीं है उसको बोलोगे आप मैवरिक। आगे बढ़ते हैं, नेग्लिजेंट लापरवाह होता है, नेग्लिजेंट का मतलब होता है लापरवाह, ठीक है, लापरवाह का मतलब जो केयरलेस है, है ना, उसको बोलोगे आप नेग्लिजेंट, ठीक है। तो सिंपली याद रख सकते हो, केयरफुल इसका अपोजिट हो जाएगा, नेग्लिजेंट का मतलब केयरलेस हो जाएगा, नेग्लिजेंट का मतलब कैसा हो जाएगा, केयरलेस, जो किसी चीज भी चीज की केयर नहीं करता है, कैसा है, लापरवाह है, लापरवाह है। रैश बोलते हो, रैश का मतलब लापरवाह होता है, R A S H, rash का मतलब भी लापरवाह होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट ओबेस, ओबेस का मतलब मोटा होता है, ओ बी एस ई से वर्ड बना हुआ है ओबेस, ओबेस से ही वर्ड बन जाता है फिर ओबेसिटी, है ना। तो कोई व्यक्ति ओबेस है इसका मतलब कैसा है, बहुत ज़्यादा मोटा है। स्टाउट एक वर्ड यूज करता है इसके लिए, अगर आप वर्ड देखोगे तो एक वर्ड और आता है स्टाउट। स्टाउट मतलब कैसा होता है, इसका मतलब भी मोटा होता है, जो बहुत ज़्यादा फैटी है उसके, उसके लिए वर्ड यूज करते हो स्टाउट, है ना। ओबेस या फिर स्टाउट, है ना, ये कहते हो आप। अपोजिट क्या हो जाएगा, जो बहुत ही दुबला पतला है। ओबेस वर्ड ओबेसिटी से बना हुआ है, ओबेसिटी का मतलब आप जानते हो ये अब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये थिन है, स्लिम है, स्किनी है, इसके अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। ओवर्ट का मतलब होता है खुला हुआ, जो ओपन है उसको बोलते हैं ओवर्ट। ओवर्ट का मतलब that is not hidden, that is not clandestine, इस तरीके के वर्ड आप यूज करते हो। तो ओवर्ट का मतलब कैसा है, एक शब्द में अगर हम लिखना चाहें तो इसका मीनिंग हो जाएगा that is open, ठीक है।
एक शब्द में आप लिख सकते हो दैट इज ओपेक। तो ये कैसा हो जाएगा, हिडन, कॉन्सिल। कॉन्सिल मतलब अभी समझाया था आपको, जो हाइड है उसको बोलते हो आप कॉन्सिल। प्रेशियस मतलब बहुमूल्य होता है, है ना। जैसे कहते हो आप गोल्ड कैसी, आ, कैसा मेटल है, आप कहते हो बहुत ही प्रेशियस मेटल है, बहुत ही बहुमूल्य धातु है, है ना, तो उसको आप बोलते हो प्रेशियस। प्रेशियस का मतलब होता है बहुमूल्य, बहुत ही कॉस्टली, जिसको आप कॉस्टली यूज कर सकते हो। वर्थलेस या चीप, जिसकी वर्थ ही नहीं है, जो जिसकी कीमत ही नहीं है, वो कैसे वर्थलेस है या चीप है। जैसे घर का जो इंसान होता है, ठीक है, उसको आप कहते हो कि भाई ये तो वर्थलेस इंसान है। जैसे घर वाले आप ही को बोल देते हैं कई बार, है ना, पता नहीं किस घड़ी में तुम जन्म ले लिए, है ना, पता नहीं किस घड़ी में तुम्हारा जन्म हुआ और मतलब हमारी ही छाती पर तांडव करने के लिए तुम जन्मे हो, हैं। प्रोमिनेंट, प्रोमिनेंट का मतलब प्रमुख होता है, हालांकि वो चाहते भी उतने ही ज़्यादा हैं आपके घर वाले, ऐसा नहीं है। प्रोमिनेंट प्रमुख होता है, अभी पीछे आ, मैंने पढ़ाया था इसको, आ, जब एविडेंट के बारे में बात कर रहे थे तब बताया था, प्रोमिनेंट का मतलब प्रमुख होता है, है ना। प्राइम से याद कर सकते हो, कोई प्राइम शो है वो प्रोमिनेंट है, आ, प्रो, प्रो पहले लगा हुआ है, इसको प्राइम से याद कर सकते हो, ठीक है। प्राइम मतलब प्रमुख है। ऑब्सक्योर, अननोन, इनकंस्पिकुअस, कंस्पिकुअस का मतलब स्पष्ट होता है, ये वर्ड वहां पर पीछे छूट गया था, ये वर्ड जो होता है इस वर्ड को ध्यान रखना, ये कई बार पूछ लेता है। कंस्पिकुअस, कंस्पिकुअस का मतलब कैसा होता है, स्पष्ट होता है। और ये वर्ड कैसे याद करोगे, स्पिक से याद कर सकते हो। स्पेक मतलब देखना, ओएस मतलब एडजेक्टिव, कॉन मतलब टुगेदर, साथ, विथ, जो भी कहना चाहो, जिसको आप क्लियर देख सकते हो कैसा है, कॉन्स्पिकुअस है, है ना। आगे चलते हैं, स्क्वेंडर, खर्च करना, ठीक है। जैसे अभी आपने कहा था, एक वर्ड आप पढ़ रहे थे, कौन सा आ, याद आ रहा होगा, स्पेंड थ्रिफ्ट, या आपने कहा था एक्स्ट्रा वेजेंट, खर्चीला जिसको आप बोलते हो। तो ये जो अपोजिट, ये जो वर्ड है स्क्वेंडर, ये खर्च करने वाला इंसान, इसका मतलब खर्च करना, स्क्वेंडर खर्च करना, इसका मतलब एक्सपेंड कर देना चीज़ों को। तो अपोजिट क्या हो जाएगा, होल्ड करके रखना, बचा करके रखना, किसी चीज़ का भंडार लगाना, सेव करना, स्किम करना, ये सभी इसके अपोजिट वर्ड हो जाएंगे स्क्वेंडर के। क्लियर है? नेक्स्ट, स्क्वेंडर क्लियर हो गया। विगरस, विगरस का मतलब होता है जोश, उत्साह, एनर्जी, उसको बोलते हो आप विगरस। वर्ड किससे बना हुआ है, विगर से बना हुआ है, ये वर्ड बना हुआ है मेरे भाई vigour, vigour energy, V O G O R, vigour का मतलब एनर्जी से होता है, और विगरस मतलब ऐसा इंसान, ऐसा पर्सन जो फुल ऑफ विगर है, इसका मतलब फुल ऑफ एनर्जी से है ना, तो उसको बोलते हैं विगरस। इसका मतलब स्पिरिटलेस अपोजिट हो जाएगा, ये पर्सन कैसा हो जाएगा, स्पिरिटेड हो जाएगा, एनर्जेटिक हो जाएगा, एनिमेटेड हो जाएगा, लाइवली हो जाएगा। इसके कुछ वर्ड लिख देता हूँ, जैसे इसी को आप क्या क्या लिख सकते हो, एनिमेटेड। एनिमेटेड का मतलब होता है फुल ऑफ एनर्जी, या इसी को बोलते हो लाइवली। लाइवली का मतलब ऊर्जावान होता है, है ना। इसी को बोलते हो स्पिरिटेड। स्पिरिटेड का मतलब होता है ऊर्जावान, जिसके अंदर स्पिरिट है, जिसके अंदर एनर्जी है, जिसके अंदर आप कह सकते हो स्पार्क है। स्पार्की इसी को बोलते हो, इसी को बोलते हो स्पार्की, है ना, स्पार्की। या इसी के लिए एक वर्ड आता है विवेसियस, ये वर्ड आप यूज करते हो विवेसियस, है ना।
विवेसियस का मतलब full of energy. V I V का मतलब लाइफ होता है, जो लाइफ से भरपूर है उसको बोलते हैं विवेसियस, है ना। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। तो ये स्पिरिटलेस है, फ्रेल है, डेलिकेट है। विजनरी का मतलब क्या होता है? विजनरी का मतलब होता है जो दूर दृष्टि वाला है, जिसका विजन बहुत क्लियर है, जो दूर की आ, सोच रखने वाला है, वो विजनरी है। विजन से याद कर सकते हो। विजन का मतलब क्या होता है? विजन का मतलब दृश्य होता है। तो विजनरी का मतलब क्या हो गया? इसका मतलब जो दूर की सोच रखने वाला व्यक्ति है, दूर दृष्टि रखने वाला पर्सन है, उसको बोलते हैं विजनरी। ठीक है, आ, इसका मतलब क्या हो गया? अपोजिट है प्रैग्मेटिस्ट, रियलिस्टिक, दे वास्तविकता पर चलने वाले। एक होते हैं जो इमेजिनरी चीज़ों पे चलने वाले हैं, वो विजनरी है, है ना, कल्पना पर चलने वाले। और दूसरा क्या हो गया? प्रैग्मेटिक, रियलिस्टिक। ये कैसे हो गया? जो आप कह सकते हो कि जो वास्तविक चीज़ों को लेकर के चलने वाले हैं। विक्ड, विक्ड का मतलब दुष्ट होता है, राक्षस प्रवृत्ति का जो व्यक्ति होता है उसको विक्ड बोलते हैं, कैलस बोलते हैं, क्रूएल बोलते हो, है ना। ये किस तरीके का इंसान है? ये क्रूएल पर्सन है, आप ये कह सकते हो क्रूएल है, क्रूएल है, या फिर कैलस है, ये कह सकते हो आप। दुष्ट प्रवृत्ति का है ये, है ना। रूथलेस है, रूथलेस का मतलब जानते हो, जिसके अंदर मर्सी नाम की चीज नहीं है, मर्सीलेस है, ये कह सकते हो आप, मर्सीलेस है, है ना। तो विकट मतलब दुष्ट होता है, इसी को क्रूएल बोला, इसी को कैलस बोला, इसी को रूथलेस बोला, इसी को मर्सीलेस बोला। आगे बढ़ते हैं, तो ये कैसा हो गया? अपोजिट, गुड, राइटस, मॉरल, है ना। राइटस को राइट से याद कर सकते हो, गुड पता ही है, मॉरल पता ही है, है ना। तो ये सारे वर्ड हो गए। विजडम मतलब इंटेलिजेंस होता है। विजडम के बारे में अगर बात करें तो इसका मीनिंग क्या होता है? इंटेलिजेंस मीनिंग होता है इंटेलिजेंस, है ना। वाइज से बना हुआ है विजडम, है ना। वाइज मतलब होता है इंटेलिजेंट, तो वाइज से वर्ड बन गया विजडम। विजडम का मतलब हो गया इंटेलिजेंस, है ना। तो सिंपली आप समझ सकते हो, जैसे अभी एक वर्ड पढ़ रहे थे आप इग्नोरेंस, तो इग्नोरेंस का अपोजिट है विजडम, है ना। जैसे इसमें लिख रहा है स्टूपिडिटी, स्टूपिडिटी का मतलब क्या हो जाएगा? मूर्खता हो जाएगा। स्टूपिड से वर्ड बना हुआ है स्टूपिडिटी। इम्बेसिलिटी या फिर फॉली, इसका मतलब मूर्खता से है ना। इम्बेसाइल होना मतलब मूर्ख होना होता है। ये जो वर्ड है imbecile, I M B E C I L E, है ना। इम्बेसाइल का मतलब क्या होता है? मूर्ख होना होता है। इम्बेसाइल का मतलब मूर्ख, मूर्खता से है, ठीक है। चलिए अनदर वन आगे बढ़ते हैं। एबोमिनेबल, इसका मतलब होता है घृणित, घिनौना। ये वीडियो मैं थोड़ा सा लेट नाइट शूट कर रहा हूँ, दिन में बिल्कुल टाइम नहीं मिलता, क्लासेस लगातार होती है, ठीक है। तो इस समय एक तो ये रहता है कि थोड़ा शांति रहती है, लेकिन आज वो भी बन गया, शांति है। एबोमिनेबल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है घृणित या घिनौना। इसके बारे में बात करें तो इसका मीनिंग होता है घृणित या घिनौना, है ना।
अब मिलने योग्य नहीं रहे, है ना, अब आपसे मिलेंगे नहीं। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि आपसे घृणा हो गई है, ठीक है, सिंपली। अब इसके बहुत सारे वर्ड है, जैसे पीछे पढ़ाया था रिपल्सिव, रिपल्सिव है, डिटेस्टेबल है, टेस्ट देने से हमेशा घृणा होती है, वैसे कर सकते हो। एबहोरेंस एक वर्ड आता है कि भोर में अगर कोई जगह दे, है ना, अबोर सही वर्ड बन गया एबहोरेंस। एबोर मतलब होता है घृणा करना, A B O R, A B H O R, इसका मतलब घृणा करना। ये वर्ब है और एबहोरेंस से क्या हो गया, इसका नाउन फॉर्म हो गया, इसका मतलब घृणा होता है, है ना। तो दोनों बात बातें आप समझ सकते हो, ठीक है, क्लियर है। तो डिलाइटफुल, एडमायरेबल प्रशंसा से हो जाएगा। आगे चलता है एब्जॉर्ब, किसी चीज़ में आप एब्जॉर्ब, जैसे एक देखो ये होता है कि आप एक सिंपली पढ़ाई करते हो, आपने क्या कहा, सिंपली हम पढ़ाई करते हैं, पहली चीज़ ये हो गई। दूसरा होता है एक आप डूब करके पढ़ते हो, मज़े के लिए पढ़ते हो, मज़े से पढ़ते हो, है ना। तो दो चीज़ें हैं। देखो एक बड़ी अच्छी बात बताता हूँ मैं आपको कि जब आप केवल पढ़ते हो, मजबूरी काट रहे हो किसी तरीके से कि भाई नंबर आ जाए बस काम चल जाए, तो पता है नंबर तुमसे बहुत दूर भागेंगे। ये बिल्कुल कटु सत्य बता रहा हूँ मैं आपको कि नंबर आपसे बहुत दूर भागेंगे, ठीक है। लेकिन जब आप मौज के लिए पढ़ने लगते हो, इंटरटेन करने लगते हो, उस चीज़ को एब्जॉर्ब करने लगते हो, मंत्रमुग्ध होकर के उसमें खो जाते हो, है ना, तो फिर आप नंबर देखोगे, नंबर पाना कोई बड़ी बात नहीं। बस समस्या ये है ना कि हम एक एक नंबर के पीछे भागते हैं, हमें लगता है नंबर किसी तरीके से आ जाए, काम बन जाए, फिर वो इंटरेस्ट लैक हो जाता है। जब आप मार्किंग के पीछे भागते हो तब आपको, आपको हर एक चीज़ क्वेश्चन के नज़रिए से दिखाई पड़ती है कि ये इसमें क्वेश्चन कैसे बनेगा, बस ये बात बता दो, दैट्स इट, बाकी बात खत्म, है ना। तो वो ठीक है, सही है, क्राइटेरिया वो रखना चाहिए, लेकिन उसको आ, साथ ही साथ उस चीज़ को इंगेज होकर के पढ़ना चाहिए, इंगेजिव होकर के पढ़ना चाहिए, एब्जॉर्ब करना चाहिए। एब्जॉर्ब करने का मतलब क्या है कि आप उसको चीज़ को पर बिल्कुल आ, क्या कहा जाए कि आप बिल्कुल मंत्रमुग्ध होकर के पढ़ रहे हो। एब्जॉर्ब करने का मतलब सोखना होता है, अवशोषित करना होता है, मंत्रमुग्ध होना होता है। दो मीनिंग होते हैं इसका, अवशोषित करना, मंत्रमुग्ध होना है, है ना। तो दोनों मीनिंग ध्यान रखना। इसी को बोलते हैं इंगेजिव। एब्जॉर्ब को ही क्या बोलते हैं, इंगेजिव बोलते हैं। इंगेज होना, इंगेज होने का मतलब क्या होता है, इन दोनों के साथ प्रीपोजिशन इन लगता है। एक बात ये याद कर सकते हो, एब्जॉर्ब या इंगेज के साथ प्रीपोजिशन इन, मंत्रमुग्ध होना। इजेक्ट या इमिट, इसका मतलब किसी चीज़ से बिल्कुल आपका मन ही नहीं लग रहा है किसी चीज़ में, तो इजेक्ट या इमिट हो जाएगा। ऑब्स्ट्रक्ट, अब्स्ट्रक्ट का मतलब होता है दो तरीके की चीज़ें होती है। देखो जब आप नाउन पढ़ते हो, नाउन में बेसिकली दो तरीके के नाउन होते हैं, कंक्रीट होते हैं, आप एक अब्स्ट्रक्ट होते हैं। कॉन्क्रीट वो होते हैं जिनको आप देख सकते हो, जिनको आप छू सकते हो, वो कॉन्क्रीट है। ऑब्स्ट्रक्ट वो होते हैं जिनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस है ही नहीं, भौतिक स्वरूप है ही नहीं, ठीक है, वो केवल फीलिंग्स और इमोशंस के रूप में आप ये उनको यूज करते हो, वो एब्स्ट्रैक्ट है। तो एब्स्ट्रैक्ट का अपोजिट आपका क्या होता है, कंक्रीट होता है, ध्यान रखना। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब जो भावों से संबंधित है, फीलिंग से संबंधित है, और कंक्रीट का मतलब जो फिजिकल चीज़ों से संबंधित है, जिनका फिजिकल एग्जिस्टेंस है उनसे संबंधित है। एक्यूमुलेट इकट्ठा करना होता है, ठीक है, इसी को बोलते हैं अमास। जब आप अलग अलग मास की चीज़ों को एक साथ गैदर कर ले रहे हैं, अमास करना, अमास करना, गैदर करना, गैदर करना, असेंबल करना, इसी को आप क्या बोलते हो, असेंबल करना, गैदर करना, असेंबल करना, अमास करना, एक्यूमुलेट करना, है ना, कंपाइल करना, पाइल अप करना, है ना, ये सारे वर्ड आप इसमें लिखते हो। तो इन सभी का मतलब इकट्ठा करना होता है। इसका हिंदी मीनिंग लिखोगे तो इकट्ठा करना। अमास कई बार आया, एक्यूमुलेट कई बार आया, तो ध्यान रखना, एक्यूमुलेट इकट्ठा करना, अमास इकट्ठा करना, अलग अलग मास की चीज़ों को एक साथ इकट्ठा कर रहे हो। अब ये क्या है, डिस्पर्स फैलाना, स्क्वेंडर खर्च करना, पीछे पड़ चुके हो। एक्यूजेशन, एक्यूज से बना, एक्यूज मतलब आरोप लगाना, एक्यूजेशन का मतलब आरोप होता है। एक्यूज एक वर्ड है, A double C U S E, एक वर्ड है आपका कौन सा, एक्यूज, इसका मतलब आरोप लगाना, वर्ब है, इसी से बन गया एक्यूजेशन नाउन, आरोप, है ना। जैसे इस समय जबरदस्त तरीके से चल रहा है, चुनाव का माहौल चल रहा है, तो पक्ष विपक्ष का कितना घमासान चलता है आप देखते हो, है ना, और ठीक है, और मज़ा भी बहुत आती है, आप इंटरटेन भी बहुत करते हो कि भाई उसने इसको ये कहा, इसने इसको ये कहा, और मैं तो स्पेशली बहुत ज़्यादा इंटरटेन करता हूँ। इस समय डिबेट देख लो आप, ठीक है, क्या मज़ा आती है, है ना, मतलब कैसे चिल्लम चिल्ली मस्ती है, ऐसा लगता है दुनिया के सबसे जो अज्ञानी व्यक्ति हैं, सबसे ज़्यादा इग्नोरेंट व्यक्ति हैं, जिनको बिल्कुल भी देश दुनिया के बिल्कुल समझ नहीं है, उनको बैठा दिया गया है, है ना, और ज़बरदस्त चिल्लम चिल्ली, बस आ, आप जानते हो कि केवल माहौल इतना आ जाता है कि हाथापाई तक, हालांकि कई में तो हो भी जाता है, बड़ी बात नहीं है, जूते चप्पल तक चल जाते हैं, है ना। एक्यूजेशन, एक्सकल्पेशन या डिफेंड, ये इसका अपोजिट हो जाएगा। वैसे इसी को बोलते हैं एग्जॉनरेशन, एग्जॉनरेट होना मतलब दोष मुक्त करना। एक्नॉलेज स्वीकार करना होता है, किसी चीज़ को मान लेना। अगर नॉलेज है तो आप क्या करोगे, चीज़ों को मान लोगे, गलतियां स्वीकार कर लोगे, है ना। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, डिनाई करना, डिक्लाइन करना, अस्वीकार करना। तो एक्नॉलेज करने का मतलब होता है स्वीकार करना, मानना। एक्नॉलेज करने का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है स्वीकार करना। स्वीकार करने का मतलब क्या होता है, मान लेना, किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर लेना। आपसे कोई गलती हो गई और आप नॉलेजेबल पर्सन है, आप लर्नेड पर्सन है, स्कॉलर पर्सन है, आप अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लोगे। आगे बढ़ते हैं। हॉस्टाइल मतलब शत्रु होता है, हॉस्टाइल हॉस्ट से बना हुआ है, हॉस्टाइल का मतलब शत्रु होता है, एनिमी होता है, इसी से वर्ड बन जाता है हॉस्टिलिटी। जैसे एक ईडियम आता है बैड ब्लड, ओपन एनिमिटी जिसको बोलते हो, तो हॉस्टिलिटी का अपोजिट क्या हो जाएगा, एमिएबल, फ्रेंडली, सिंपैथेटिक, जेंटल, या फिर फेवरेबल। एमिएबल फ्रेंडली होता है, आप जानते हो किसी वर्ड के साथ अगर ए एम आई लगा देते हैं तो फ्रेंड का मीनिंग देता है। एमिएबल है, एमिकेबल वर्ड भी फ्रेंडली के लिए आता है, एमिकेबल है ना, इसमें भी ए एम आई लगा है। एक वर्ड कॉर्डियल आता है, कॉर्डियल का मतलब भी फ्रेंडली होता है। कॉर्ड हृदय, जिसका हृदय अच्छा है, जो फ्रेंडली नेचर वाला पर्सन है, है ना, तो उसको बोलते हैं कॉर्डियल। इसी को आप बोलते हो एक वर्ड और जेनियल, है ना, जिसके जीन में फ्रेंडली नेचर शामिल है, वो कैसा है, जीनियल है। जीनियल मतलब एक अफेबल आता है, अफेबल का मतलब होता है मिलनसार, जो बहुत फ्रेंडली नेचर का व्यक्ति है उसको बोलते हो आप अफेबल, है ना। क्लियर हो गया बात। हॉस्टाइल के अपोजिट हो गया, हॉस्टाइल मतलब क्या होगा, शत्रुता आप कह सकते हो, है ना, इसका मतलब हॉस्टाइल मतलब शत्रु, इन सभी का मतलब कैसा हो गया, मित्र से हो गया, ठीक है, याद रहेंगे। आगे चलते हैं साथ ही, सैलो मतलब उथला होता है, जो बहुत ज़्यादा डीप नहीं है। जैसे आप कहते हो सैलो वाटर है, आपको सैलो नॉलेज है, आपको ढंग का नॉलेज भी नहीं है, आप ये बोलते हो, तो इसका मतलब उथला ज्ञान है, इसका मतलब सुपरफिशियल। सैलो को ही दूसरे शब्दों में हम क्या कहते हैं, सुपरफिशियल बोलते हैं बच्चा। क्या बोलते हैं, सुपरफिशियल। सुपरफिशियल का मतलब क्या होता है, सतही, और अपोजिट क्या हो जाएगा इसी का, डीप हो जाएगा, इंटेंस हो जाएगा। इंटेंस मतलब गहरा होता है, जैसे एक वर्ड डीप होता है और एक वर्ड और आता है इंटेंस। इंटेंस का मतलब होता है गहरा, इंटेंस का मतलब होता है गहरा, तो डीप और इंटेंस इसका मतलब बहुत ज़्यादा गहरा। आगे चलते हैं साथी, फ्लेक्सिबल, ये वर्ड बहुत पूछा जाता है। फ्लेक्सिबल मतलब होता है लचीला, जो बेंडेबल है, जो फ्लेक्सिबल है, जो इलास्टिक है, आ, उसको बोलते हो आप, है ना। तो जैसे इसके बारे में अगर बात करें तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे बेंडेबल, जो झुक जाने वाला है, बेंडेबल, है ना, लचीला आप कह सकते हो। फ्लेक्सिबल का मतलब होता है लचीला। अब ये दोनों तरीके से यूज कर सकते हो। कोई पर्सन जो हम्बल नेचर वाला है उसको आप कह सकते हो, कोई चीज़ जो बेंडेबल है, झुक जाने वाली है, बेंडेबल है, फ्लेक्सिबल है, इलास्टिक है, इसी के लिए वर्ड यूज करते हो इलास्टिक, है ना। तो इस तरीके के वर्ड आप यूज करते हो, है। तो इसको क्या कहोगे, अपोजिट, रिजिड, स्टिफ, डेफिएंट, है ना, जो बिल्कुल फर्म नेचर वाला है। एरोगेंट घमंडी होता है। कंसीटेड, इसी को बोलते हो आप कंसीटेड, जो सीट में बैठा हुआ है वो कैसा है, एरोगेंट है। कंसीटेड, कंसीटेड, कंसीटेड मतलब घमंडी। कैसे याद करोगे, कौन सीट में बैठा है, जो सीट में बैठा है जिसको गद्दी मिल जाती है वो उसके अंदर घमंड आ ही जाता है, है ना। कंसीटेड। प्राउडी, ये कह सकते हो आप, इसको बोल सकते हो आप प्राउडी। प्राउडी मतलब घमंडी, कंसीटेड मतलब घमंडी होता है, है ना। एरोगेंट, मॉडेस्ट, मॉडेस्ट मतलब हम्बल नेचर वाला व्यक्ति है, मॉडेस्ट है, हम्बल है, ह्यूमैनिटी है, जिसके अंदर मानवता है। अपोजिट वर्ड हो गए। नेक्स्ट, एक्विट मतलब छोड़ देना होता है। कैसे याद करोगे, क्विट से याद करोगे। क्विट मतलब छोड़ना होता है, ये जो वर्ड है क्विट से याद कर सकते हो। क्विट मतलब छोड़ना, एक्विट मतलब छोड़ना होता है। किसी को पर जो आरोप लगे थे उन आरोपों से उसको बरी कर दिया गया, एक्विट कर दिया गया, इसी को बोलते हैं एक्जॉनरेट। एक वर्ड ये आता है एक्जॉनरेट, एग्जॉनरेट। एक वर्ड आता है एब्जॉल्व, इसका मतलब क्या होता है? A B S O L V E, absolve, मुक्त करना, इसी को बोलते हैं मुक्त करना, है ना। अब केस सॉल्व हो गया। अब देखो तीनों के लिए टेक्निक बता रहा हूँ, क्विट से याद कर लोगे, ई एक्स से याद कर लोगे, ई एक्स मतलब आउट कर दिया गया, आरोपों से बरी कर दिया गया। अब केस सॉल्व हो गया, इसको कैसे याद करोगे? अब सॉल्व, अब केस कैसा हो गया? सॉल्व हो गया, तो व्यक्ति को एब्जॉल्व कर दिया गया, मुक्त कर दिया गया। कंडेम, कन्विक्ट, ब्लेम, अक्यूज, जैसे अभी अक्यूज पढ़ करके आ रहे थे, अक्यूज करने का मतलब आरोप लगाना, accuse, convict, charge, charge word use कर सकते हो, चार्ज, ब्लेम, है ना, ये वर्ड आप यूज करते हो। आगे चलते हैं नेक्स्ट, एडामेंट, जिद्दी, जिद्दी नेचर का व्यक्ति है, कैसे याद करोगे? अड़ा से याद कर लोगे, जो अपनी बात पर अड़ा रहता है, हटता ही नहीं है, वो कैसा एडामेंट तरीके का पर्सन है, जिद्दी टाइप का व्यक्ति है, कैसा कहोगे? जिद्दी नेचर वाला व्यक्ति है, वो कैसा एडामेंट है। इसी को स्टूबॉर्न बोलते हो, ये शायद लास्ट टर्न पर कराए थे, आपको याद कराए थे। स्टूडेंट जन्म से कैसा है? जिद्दी है, S T U student born जन्म। ऑब्स्टिनेट बोलते हो इसी को, ऑब्स्टिनेट का मतलब जिद्दी होता है, है ना। इसी को ऑब्डुरेट बोलते हो, अब्दुल रेट को लेकर के अड़ा हुआ है, जिद्दी है, उसको ऑब्डुरेट बोलते हो, है ना। एडामेंट बोलते हो आप, ऑब्डुरेट, ऑब्स्टिनेट, स्टूबॉर्न, है ना, ये आप बोलते हो, ठीक है, जो अपनी बात से हटे ना। एल्डिंग होता है, गलीबल होता है, फ्लेक्सिबल होता है, जो फ्लेक्सिबल मतलब लचीला अभी पढ़े थे, एल्डिंग मतलब होता है झुक जाने वाला है, गलीबल मतलब जिसको आसानी से धोखा दिया जा सके, है ना, उसको गलीबल बोलते हो। एगोनी का मतलब होता है दर्द या पीड़ा, एगोनी अग्नि से याद कर सकते हो, अग्नि से दर्द या पीड़ा, इसका मतलब होता है दर्द या पीड़ा, है ना, दर्द या पीड़ा। एगोनी को अग्नि से याद कर सकते हो, निमोनिक्स बना लो, अग्नि में हाथ डालोगे तो क्या होगा? दर्द होगा, पीड़ा होगा, इसका मतलब सफरिंग होगी। आपने क्या लिखा? सफरिंग लिखा। आपने क्या लिखा? पेन लिखा। एक वर्ड आता है अफ्लिक्शन, अफ्लिक्शन एक अच्छा वर्ड आता है। अफ्लिक्शन का मतलब भी क्या होता है? दर्द या पीड़ा, है ना। तो ये वर्ड आप याद कर, याद कर सकते हो। सफरिंग है, पेन है, अफ्लिक्शन, एगोनी को अग्नि से याद करोगे, है ना। आगे चलते मेरे भाई, प्लेजर, एक्टेसी, डिलाइट, कंफर्ट, इन सभी का मतलब आनंद होता है। नेक्स्ट एम्बिगुअस, द्विअर्थी, अस्पष्ट, वैसे यूजुअली इसको बोलते हो अस्पष्ट, जिसका अर्थ क्लियर ना हो उसको बोलते हैं एम्बिगुअस, है ना। तो एम्बिगुअस का मतलब होता है अस्पष्ट। इसके बारे में बात करें तो इसका मीनिंग हो जाता है अस्पष्ट, जो क्लियर ना हो। जैसे इसी को वेग बोलते हो, V A G U E, vague, जो क्लियर नहीं है, है ना। ऑब्सक्योर आपने पढ़ा था, ऑब्सक्योर, ऑब्सक्योर का मतलब भी कैसा होता है? अस्पष्ट होता है, है ना। तो अपोजिट क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा प्रिसाइज, क्लियर, सर्टेन, लूसिड। जैसे आपने लूसिड, अब इसके बहुत सारे वर्ड आपने पढ़ रखे हैं, बहुत सारे वर्ड पढ़ रखे हैं, जैसे लूसिड पढ़ रखा है, जैसे एविडेंट पढ़ रखा है, जैसे नोटिसेबल, कॉन्स्पिकुअस, ये सारे वर्ड आपने पढ़ रखे हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं साथी, नेटिव, नेटिव का मतलब होता है देशज, एन ए टी का मतलब बर्थ से होता है, जहाँ पर आपका जन्म हुआ है वो चीज का वो प्लेस कैसा है, वो आपका नेटिव प्लेस है, है ना। तो नेटिव का मतलब होता है देशज, देशज का मतलब होता है इट मीन्स जो आपकी के देश का है। जैसे नेटिव प्रोडक्ट की बात करते हो आप, है ना, जैसे इसके बारे में बात करें, नेटिव का मतलब हो गया देशज, नेटिव का मतलब हो गया देशज, है ना। और नेटिव का मतलब एब ऑरिजिन्स, इसी के लिए वर्ड यूज करते हो एब ऑरिजिन्स। एब ऑरिजिन्स का मतलब होता है कैसा, स्वदेशी, ठीक है, जैसे बाबा रामदेव कहते हैं स्वदेशी अपनाओ, है ना। तो अब अब ऑरिजिन्स प्रोडक्ट की बात करते हैं, जो ओरिजिनल प्रोडक्ट है उनको एब ऑरिजिन्स आप कह सकते हो, है ना। तो नेटिव है, एब ऑरिजिन्स है। इसी का अपोजिट क्या हो जाएगा, एलियन, फॉरेनर, है ना, फॉरेन से बन गया, एग्जोटिक से, एक्स का मतलब आउट से है, जो बाहर की चीज़ है। जैसे जैसे दिवाली आती है तब हमें याद आता है कि भाई हमें कौन से प्रोडक्ट नहीं यूज करने हैं, तो आप कहते हो एग्जोटिक प्रोडक्ट नहीं यूज करना है, चाइ-, चाइना के प्रोडक्ट को बैन करना है, नेटिव प्रोडक्ट अपनाने हैं, है ना। आगे चलते हैं, सीवियर मतलब गंभीर होता है, सीवियर पेन हो रहा है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा गंभीर पेन है। सीवियर का मतलब गंभीर होता है, सीवियर का मीनिंग होता है गंभीर, है ना, बहुत ही ज़्यादा गंभीर है, सीवियर कंडीशन है, आप कहते हो बहुत ही गंभीर कंडीशन है। माइल्ड या जेंटल, इसका अपोजिट हो जाएगा माइल्ड या जेंटल, है ना। चलिए भाई मैं पानी पी लूँ फिर स्टार्ट करते हैं। चलिए ओके, अभी मैं थोड़ा सा वीडियोज कम दे पा रहा हूँ, एक्चुअली ये सब, अ, वो घमौरिया बहुत तेज़ हो गई है, लाइटिंग बहुत ज़्यादा होती है रूम पे, तो हीट बहुत प्रोड्यूस होती है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा समस्या हो गई है। हालांकि फिर भी वीडियो कर रहा हूँ मैं तो कम कर पा रहा हूँ, हालांकि मेरा प-, प्रयास था कि आपको, अ, कोशिश की जाए ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो जो ज़्यादा वाली कोशिश है वो उतना नहीं हो पा रहा है, तो लेकिन जल्दी करेंगे, है ना। सीवियर मतलब गंभीर हो गया। आगे चलते हैं। स्टिंजी, स्टिंजी का मतलब कंजूस होता है। स्टिंजी पीछे भी पढ़े थे, पार्सिमोनियस, अ, जिसको आप कह रहे थे, पर्स में जो मनी नहीं रखता है, है ना। अ, थ्रिफ्टी आपने कहा था, ठीक। इकोनॉमिकल पढ़ा था। जीनस या एक्स्ट्रावेजेंट, उदार होता है, ठीक है, खर्च करने वाला। डिटेस्ट, घृणा करना, अभी पढ़े थे टेस्ट से डिटेस्ट होता है हमें, टेस्ट देने से हमें क्या लगती है, डिटेस्ट लगती है, घृणा लगती है, है ना। तो टेस्ट का मतलब क्या होगा, हेट, लोथ, लोथ तो एक वर्ड यूज करते हो, लोथ का मतलब घृणा होता है, ठीक है। डिसलाइक, डिसलाइक, है ना। एबोर, एक वर्ड ये था आपका एबोर। बोर में अगर आपको कोई जगह दे तो आपको क्या करता है, खींच के कंटा मारने का मन करता है, है ना। तो वो होता है एबोर, घृणा करना। तो डिटेस्ट, लाइक, एडोर, है ना। आगे बढ़ता है नेक्स्ट, डॉर्मेंट, सोया हुआ, इसके वर्ड डिस्कस किए थे लास्ट सेशन में। डॉर्मेंट, डॉर्मा वर्ड से बना हुआ है। डॉर्मा का मतलब स्लीप होता है, डॉर्मा का मतलब क्या होता है, स्लीप होता है, है ना। डॉर्मा मतलब स्लीप, सोया हुआ, तो इसका मतलब होता है जो कैसा है, निष्क्रिय है, आप ये कहते हो जो निष्क्रिय है। डॉर्मेंट है, इसका मतलब इनएक्टिव है, आइडल है। इंडोलेंट है, जैसे एक वर्ड ये यूज, यूज करते हो इंडोलेंट, जो हिले डुले ना। हमड्रम, ड्रम की तरीके पड़ा हुआ है, वो कैसा है, हम ड्रम है। आइडल है, आइडल का मतलब निष्क्रिय होता है, है ना, इनएक्टिव है, पैसिव है, इस तरीके के वर्ड आप यूज करते हो। स्लजिस है, ये वर्ड आप यूज करते हो। स्लजिस का मतलब कैसा होता है, सुस्त होता है, आलसी होता है, लेजी है, लिथार्जिक है, लेजी वर्ड यूज करते हो, लिथार्जिक वर्ड यूज करते हो, है ना। ये सारे वर्ड आप इसमें यूज करते हो। ये वर्ड एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं, एक एक्टिव इसका अपोजिट हो गया। तो डॉर्मेंट मतलब सोया हुआ, निष्क्रिय। एग्जॉनरेट अभी समझाया था आपको, किसी को आरोपों से बरी कर देना, एग्जॉनरेट। ई एक्स मतलब आउट है, ध्यान रखना, वहीं से क्लियर कर पाओगे। कन्विक्ट, सेंटेंस या इंगेज, किसी पर आरोप लगाना, उसके भी वर्ड आप सीख चुके हो। आगे चलते हैं, जीनरस। जीनरस का मतलब उदार होता है, बिग हार्टेड पर्सन जो है उसको बोलते हैं जीनरस। जीनरस का मतलब उदार होता है, है ना। तो जैसे अभी आप पढ़ रहे थे माइजर टाइप का इंसान है, इसका मतलब है कैसा, स्टिंजी पर्सन है। स्टिंजी पर्सन का मतलब पार्सिमोनियस टाइप का, कम खर्च करने वाला है, है ना। इसी को बोलते हैं क्लोज फिस्टेड पर्सन। जैसे जीनरस का मतलब कैसा होता है, उदार। उदार का मतलब होता है बड़े दिल वाला, बिग हार्टेड पर्सन इसी को बोलते हो, big hearted person. Big hearted person का मतलब जानते हो, बड़े दिल वाला इंसान, है ना। इसी को बोलते हो आप क्या, इसी को बोलते हो लिबरल। लिबरल का मतलब उदार होता है, लिबरल का मतलब उदार होता है। इसी को बोलते हो मैग्नानिमस। मैग्ना का मतलब बिग होता है, तो मैग्ना से वर्ड बन गया है, मैग्ना से magnanimous, I mean big hearted person है। और इसी का अपोजिट क्या हो जाएगा, स्टिंजी, माइजरली, ये वाले वर्ड अभी डिस्कस किए थे। पार्सिमोनियस, पर्स में मनी ही नहीं रखता है, है ना। और इसी को बोलते हो आप क्या, क्लोज फिस्टेड पर्सन। स्टिंजी को ही बोलते हो close fisted person. Close fisted person का मतलब क्या होता है, जो बहुत ही कैसा व्यक्ति है, कंजूस व्यक्ति है, है ना, पैसा नहीं खर्च करता है, वो कैसा है, क्लोज फिस्टेड पर्सन है। आगे चलते हैं, इम्पोर्टेंट, निर्लज्ज होता है, जिसके अंदर शर्म नाम की चीज नहीं है, वो कैसा है, निर्लज्ज है, सेमलेस है, ठीक है, इसी को बोलते हैं। अपोजिट क्या, पोलाइट, मॉडेस्ट, रिस्पेक्टफुल। इनक्वेस्टिव का मतलब जिज्ञास होता है, जो बात बात पर क्वेश्चन करता है। जैसे थॉमस अल्वा एडिसन के बारे में बात करते हो आप, कि वो इतने ज़्यादा क्वेश्चन करते थे, इतने ज़्यादा इनक्वेस्टिव थे कि टीचर्स ने उन्हें क्लास से बाहर निकाल दिया था, है ना। तो ये क्या था, इनक्वेस्टिव का मतलब होता है जिज्ञासु। क्वेश्चन से याद कर सकते हो, क्वेश्चन से ही क्वेस्टिव बना है, फिर I L लग गया, इनक्वेस्टिव, जिज्ञासु, जो बात बात पर क्वेश्चन करे, है ना। जैसे जो छोटा बच्चा होता है ना, वो बहुत इनक्वेस्टिव होता है, वो तरह तरह के क्वेश्चन पुटअप करता है। फिर उसके धीरे धीरे क्या करते हैं, ये शुरुआत हमारे घर से ही होती है कि हमें ज्ञान नहीं होता तो हम क्या करते हैं, उसको शांत करने लगते हैं धीरे धीरे, है ना। उसकी जो क्यूरियोसिटी है ना, उसको दबा देते हैं हम, कहीं ना कहीं मार देते हैं, तो फिर वो सारी मतलब समस्याओं को भूल जाता है, फिर वो क्वेश्चन करना धीरे धीरे बंद कर देता है जब उसको लॉजिकल जवाब नहीं मिलते। तो वो छोटा बच्चा जो होता है वो बहुत ज़्यादा उसके अंदर क्यूरियोसिटी, वो देखोगे आप कोई पेन है तो उसको भी तोड़ करके, कोई खिलौना है तो उसको भी तोड़ देगा, वो जानने की कोशिश करेगा इसके अंदर है क्या, पूरा पोस्टमार्टम कर देगा उसका, है ना। तो वो बहुत क्यूरियस होता है चीज़ों को जानने के लिए लेकर के, वो बहुत इन इनक्विजिटिव होता है, क्यूरियस, इसी को क्या बोलते हो, क्यूरियस बोलते हो।
क्यूरियस है, क्यूरियस मतलब जिज्ञासु है, कीन है, कीन मतलब उत्सुक है, पैशनेट है, पैशनेट का मतलब उत्सुक है, कीन है, क्यूरियस है, पैशनेट है, है ना, इनका मतलब होता है जिज्ञासु। आगे चलते हैं, next another one, indifferent, unconcern, ignore, तो जिसको फर्क ही ना पड़े, जो सीखना ही ना चाहे। इंटेंशनल का मतलब जिसके पीछे इंटेंशन है, इरादा है, ठीक है। जैसे कहते हैं इस क्राइम के पीछे आपका क्या इंटेंशन था, क्या मोटिव था, इसी को मोटिव बोलते हैं, इरादा बोलते हैं। इंटेंशनल मतलब इरादे से, इसका मतलब होता है इरादे से, जो चीज़ इरादे से की जाए। जैसे मोटिव, इस क्राइम के पीछे आपका क्या मोटिव था, जैसे किसी क्रिमिनल से पूछा जा रहा है कि भाई ये बताओ, ये जो तुमने क्राइम किया है, इस क्राइम के पीछे आपका मोटिव क्या था, आपका मेन थॉट क्या था। तो मोटिव जो आ, मतलब इरादे से किया गया। एक्सीडेंटल मतलब जो अचानक हो जाए वो एक्सीडेंटल है, है ना। आगे बढ़ते हैं साथी, माइजरेबल का मतलब दयनीय होता है, बहुत ही दीनहीन कंडीशन है, पिटिएबल कंडीशन है, बहुत दुखी व्यक्ति है वो माइजरेबल है। अपोजिट हैप्पी हो जाएगा, चीयरफुल हो जाएगा, जॉयफुल हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं ओपेक। ओपेक का मतलब अपारदर्शी, ये तीन कंडीशन होती हैं। आप जानते हो ओपेक मतलब अपारदर्शी, ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शक, एक ट्रांसलूसेंट होता है वो होता है अल्प पारदर्शक, है ना। तो ये सारे पता है आपको। ट्रांसपेरेंट क्लियर इसका अपोजिट हो जाएगा। प्रोफाउंड मतलब गहरा, जैसे अभी आपने पढ़ा था डीप, डीप मतलब गहरा, इंटेंस मतलब गहरा, सैलो मतलब उथला, सुपरफिशियल मतलब उथला, ये सारे वर्ड आपको क्लियर है। आगे चलते हैं रैपिड। रैपिड का मतलब तेज होता है, ठीक है। रैपिड, ब्रिस्क, ये वर्ड आपके देखने को मिलते हैं, जैसे रैपिड हो गया, जैसे ब्रिस्क हो गया, जैसे क्विक हो गया, क्विक हो गया, जैसे स्विफ्ट हो गया, स्विफ्ट हो गया, है ना, ये वर्ड आप यूज करते हो। करसरी हो गया, करसरी मतलब कैसा होता है, जल्दी में, ऐसा लेट हो गया, ये सारे वर्ड आप पढ़ते हो। रैपिड फायर क्वेश्चन, इसका मतलब क्वेश्चन बड़ी तेजी से पुटअप किए जा रहे हैं। ब्रिस्क, रिस्क हमेशा जल्दी में लेते हो, क्विक मतलब जल्दी। स्विफ्ट डिजायर कार तेजी से चलती है, माउस का जो कर्सर होता है वो तेजी से चलता है, आप ऐसे याद कर सकते हो। रैपिड मतलब स्लो, अपोजिट हो जाएगा। रिपल्सिव मतलब घृणा से है, तो ये सारे वर्ड डिस्कस कर चुके हैं उसके पहले। अट्रैक्टिव है, प्लीजिंग है, इसका अपोजिट हो जाएगा। ट्रेडिशनल मतलब परंपरागत होता है, अभी इसको पढ़ करके आए थे, ट्रेडिशन से बना है। ट्रेडिशन मतलब परंपरा होती है, तो ट्रेडिशनल मतलब कैसा होता है, परंपरागत, है ना। परंपरागत का मतलब जो पुराने सिस्टम पर आधारित है वो कैसा है, ट्रेडिशनल है। इसका मतलब होता है, इसी को बोलते हो कस्टोमैरी, इसी को बोलते हो कस्टोमैरी, इसी को बोलते हो क्या, आर्थोडॉक्स। अभी ये वर्ड भी आपने डिस्कस किया था, आर्थोडॉक्स, इसी को आप बोलते हो कस्टोमैरी, आर्थोडॉक्स। कंजर्वेटिव, अगर याद आ रहा हो, कंजर्वेटिव जिसने कंजर्व करके रखा है, पुरानी चीज़ों को होल्ड करके रखा है, उसको बोलते हैं कंजर्वेटिव। आगे बढ़ते हैं अनयूजुअल या मॉडर्न। वर्च्यू, ये क्वेश्चन बहुत पूछता है कि वर्च्यू का अपोजिट बता दीजिए, है ना, कैकोफोनी का अपोजिट बता दीजिए, क्वेश्चन बहुत बनता है। तो वर्च्यू का वाइस होता है, वर्च्यू मतलब अच्छाई होता है, है ना, और वाइस मतलब बुराई होता है, ध्यान रखना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, अबंडेंस मतलब कोई चीज़ प्रचुर मात्रा में है, पर्याप्त मात्रा में है, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं अबंडेंस। अबंडेंस का मतलब प्रचुर मात्रा में, है ना। तो इसका मतलब कोई भी चीज़ जो आप कह सकते हो एक्सेस में है, जो कह सकते हो सरप्लस में है। अबंडेंस का मतलब आ, आप कहते हो प्रचुर मात्रा, इसको ये ना लिख करके आप ये लिखो प्लेंटीफुल है, इसको प्रचुर बोलते हो, प्रचुर का मतलब पर्याप्त, इसी को बोलते हो प्लेंटीफुल, इसी को बोलते हो बॉन्टीफुल, बॉन्टीफुल, इसी को बोलते हो आप प्लेथोरा, प्लेथोरा, है ना, ये वर्ड आप यूज करते हो। एम्पल, एम्पल मतलब ठीक है, ठीक ठाक अमाउंट में है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, स्कार्सिटी। और इसके वर्ड शुरू में डिस्कस किए हैं पिछले वाले लेक्चर पे, अगर आपने ध्यान दिया होगा साइनो वाले पे, नहीं देखा तो उसको जरूर देख लीजिएगा। स्कार्सिटी है, मीगर है, डर्थ है, है ना, ये वर्ड आपने पढ़े थे। एजिटेट, एजिटेट होने का मतलब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, एजिटेट हो जाना मतलब इरिटेट हो जाना। पैसिफाई, काम, सूत, शांत करना, है ना, अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। एम्पल मतलब पर्याप्त होता है, अभी बात कर रहे थे, सफिशियंट, एनफ, ठीक है, ये वर्ड आप यूज करते हो। इसका अपोजिट हो जाएगा मीगर, कमी। अपलाउड, ये भी पढ़ चुके हो, प्रशंसा होता है, आप लोग लाउड कर रहे हो, इसका मतलब प्रशंसा कर रहे हो। डिनाउंस, निंदा करना, क्रिटिसाइज करना, सेंसर करना। एसेंट, ये पीछे पढ़ाया था, इसका मतलब चढ़ना होता है। क्लाइंब अप, अपोजिट क्या हो जाएगा, डिसेंट। एसिडुअस के बारे में बात कर रखी है, इसका मतलब कैसा होता है, मेहनती इंसान। एसिडुअस का मतलब होता है जो मेहनती है, गधों के तरीके काम करे, इससे याद कर पाओगे, इसका मतलब मेहनती होता है। और इसके वर्ड आपने पढ़ रखे हैं पिछले वाले सेशन में, साइनो वाले में करा रखे हैं मैंने। एसिडुअस, डिलीजेंट, जो एजेंट दिल से काम करते हैं, याद है, डिलीजेंट, दिल से एजेंट जो काम करते हैं वो मेहनती होते हैं। आपने कहा था पेंस टेकिंग, मेहनती, लेबोरियस और हार्ड वर्किंग, बिल्कुल आसान से वर्ड हो गए। पेन्स मतलब हार्ड वर्क होता है, यहीं से याद कर लोगे। टॉयल सम, टॉयल का मतलब होता है वर्क हार्ड, तो टॉयल से बन गया टॉयल सम, जो मेहनती है उसको बोलते हो आप, ठीक है, याद रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट, नेग्लेक्टफुल, आइडल मतलब सुस्त रहने वाला। आर्गुमेंट मतलब बढ़ाना होता है, आग में मिंट डालोगे तो इसका मतलब आग बढ़ेगी, आप सिंपली इसको याद कर सकते हो। आग में मिंट डालना, इसका मतलब बढ़ाना होता है, इंक्रीज करना, एनहांस करना, है ना, इसको आप बोलते हो। तो अपोजिट क्या हो जाएगा, डिग्रेड, डिक्रीज, डिमिनिश। डिमिनिश में डिम लगा हुआ है, वहीं से याद कर पाओगे, ठीक है, डिम मतलब कम करना। बोल्ड, बोल्ड का मतलब होता है वीर, बहादुर, इसके वर्ड नहीं किए, इसको कर लेते हैं। बोल्ड का मतलब कैसा होता है, साहसी, वीर, है ना, इसी को बोलते हो करेजियस, एक वर्ड आप ही लिखते हो करेजियस। करेजियस का मतलब होता है साहसी। आप ब्रेव लिखते हो, ब्रेव मतलब बहादुरी, बहादुर। गैलेंट लिखते हो, गैलेंट जैसे गैलेंट्री अवार्ड्स दिए जाते हैं तो गैलेंट्री मतलब वीरता पुरस्कार जैसे आप बोलते हो, तो वैसे वर्ड हो गया गैलेंट। गैलेंट का मतलब वीर होता है। करेजियस हो गया, ब्रेव हो गया, गैलेंट हो गया, है ना। शिवालस एक वर्ड आता है, शिवालस का मतलब क्या होता है, शिवालस का मतलब भी वीर होता है। आ, शिव कैसे हैं, शिवालस हैं। लॉर्ड शिव कैसे हैं, शिवालस है, आप ये कह सकते हो, है ना। डेयरिंग, डेयरिंग मतलब जो डेयर करने वाला है, जो साहस करने वाला है, वो कैसा है, डेयरिंग है, डरने वाला नहीं है। इसी से वर्ड बनता है डेयर डेविल्स, है ना।
आगे चलते हैं नेक्स्ट, टिमिड मतलब डरपोक होता है, इसी को कावर्ड बोलते हो, टिमिड है, कावर्ड है, डस्टार्डली है, इसी को कावर्ड बोलते हो। कावर्ड का मतलब भी कायर होता है। निगार्ड का मतलब भी कायर होता है, N I double G A R D, niggard का मतलब भी कैसा होता है, कायर होता है, है ना, डरपोक टाइप का व्यक्ति, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, कैकोफोनी। ये क्वेश्चन बहुत बनता है कि कैकोफोनी का अपोजिट बताइए, तो कैकोफोनी का अपोजिट होता है हार्मनी, ये सिंपली याद रखना, हार्मनी होता है। नेक्स्ट, कैप्टिविटी मतलब कैद में, कैप्टिव कैप्टिवेट करना मतलब किसी को कैद करके रखना, तो अपोजिट क्या हो जाएगा इसका मतलब फ्री करना, लिबरेट करना, फ्रीडम, है ना। कॉसस मतलब होता है सावधान, अलर्ट, है ना, वॉचफुल इसी को बोलते हो आप क्या, इसका कॉशियस का मतलब होता है सावधान, इसी को बोलते हो अलर्ट, अलर्ट मतलब सावधान, वॉचफुल सतर्क, वॉचफुल। जैसे ईगल आइज बोलते हो, इसका मतलब कोई पर्सन जो बिल्कुल अलर्ट मोड में है उसको लिए वर्ड यूज करते हो ईगल आइज। नेग्लिजेंट, रेकलेस लापरवाह होता है। क्लियर के बारे में आपको पता ही है। नेबुलस, ओपेक, मर्की, डिम, इन सभी का मतलब धुंधला। क्लियर मतलब स्पष्ट, स्पष्ट के कई सारे वर्ड पढ़ चुके हो, एविडेंट, अपारेंट, है ना, ये सारे वर्ड आपने पढ़े थे। कॉन्स्पिकुअस, ओबियस, डिस्टिंक्ट, ये वर्ड आपने पढ़े थे। तो ये था आपका पूरा सेशन। नेबुलस का मतलब अस्पष्ट होता है, एक वर्ड इसमें लिखा हुआ है नेबुलस, नेबुलस का मतलब होता है अस्पष्ट, जो क्लियर ना हो उसको बोलते हो आप, ठीक है। तो ये था आपका पूरा का पूरा सेशन। एक छोटा सा मैंने टास्क आपके लिए रखा है, वो टास्क आपको जरूर पूरा करना है। हंड्रेड लाइक्स का बहुत छोटा सा टास्क है आपके लिए, ठीक है। आप चाहोगे तो एक घंटे में भी पूरा कर सकते हो, आपके अंदर वो पावर है, ठीक है, I know very well. बाकी अब नेक्स्ट सेशन आपका इसके बाद और फिर से कोई मोस्ट सिग्निफिकेंट टॉपिक पर ही रखेंगे, ठीक है। सेशन कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा, साथ ही साथ Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना मेरे साथी। फिलहाल आज के लिए इतना ही, आप सभी को जय हिंद, थैंक यू क्लास, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, thank you for attending this valuable session, thank.